नाम संकीर्तनम यस्य सर्व पाप प्रणाशनम प्रणाम दुःख शमनम तं नमामि हरिं परम। श्रील श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद जी ने बताए, सारे बद्ध जीव जो है सब काला कृष्णदास का रिप्रेजेंटेटिव। जितना सारे बद्ध जीव है समाज में, बद्ध अवस्था में, सारे काला कृष्णदास का रिप्रेजेंटेटिव है, प्रतिनिधि। Srila Prabhupad जी इस उदाहरण को उठाकर कहते हैं, देखो काला कृष्णदास ठाकुर जी है, फिर भी काला कृष्णदास क्या की न माया का ओर चल दी, माला माया का ओर, भट्टोथारी भट्टोथारी उनको लोभ दिखा के लेके गया। बद्ध जीव का ऐसा ही अवस्था है, एक तरफ चित जगत और दूसरे तरफ माया जगत। जिस तरफ खिंचावट ज़्यादा हो उस तरफ ही जीव झुकेगा, कोई उपाय नहीं। चैतन्य महाप्रभु काला कृष्णदास को उठा के लाए चूल पकड़कर, और तो साक्षात परात्पर अखिलेश्वर भगवान और गुरु वैष्णव हमको चूल पकड़कर उठा के उठाने के लिए प्रयास प्रचेष्टा में लगे हुए हैं। ऐसा है। सुबह में चर्चा हुआ था, समाज संसार में जितना सारे रौनक है, आनंद है संसारी व्यक्तियों का, जो लोग त्यागी बन के मठ में हैं या तो सन्यासी ब्रह्मचारी जो भी हैं, वो तात्विक दर्शन लेके ये सब विषयों को जांच करे, विचार करे। और आत्मदर्शन जब तक ना हो तब तक ये विषय सब, ये सब जो आकर्षण है इसमें जीव को गिरना ही है, ये सब आकर्षण छोड़ नहीं सकता। इसलिए दुखो दोषानु, ये जो आपात मनोरम जितना सुख है उसका पीछे जो दुख है, उसका पीछे जो दुख बड़े इतिहास है, इसको देखना।
सामने जो सुख प्रतीत होता है आनंद, उसका पीछे जो कितना दुख है, ये सब विषय को दर्शन करना उचित है, तब आपका त्यागी जीवन बच पाएगा। जगदानंद पंडित जी जब श्रीमन महाप्रभु से इजाजत लेके, आज्ञा लेके जब वृंदावन का ओर चलने का प्रयास प्रचेष्टा की, जगदानंद पंडित श्रीमन महाप्रभु का बचपन का दोस्त है, एकदम बचपन का, उस समय का दोस्त है। उस समय भी महाप्रभु का साथ उसका झगड़ा होता था, लड़ाई होता था, हाथाहाथी, ऐसा छोटे उम्र का। ये जगदानंद पंडित कोई साधारण व्यक्ति नहीं है। बहुत सारे विचार है इसमें। जगदानंद पंडित को सत्यभामा इति ये सब विचार बताया गया। जगदानंद पंडित जब वृंदावन जाने के लिए तैयार हुए तो महाप्रभु जी ने एक बात बताए, देखो सनातन का संग एक मुहूर्त भी छोड़ना नहीं, हर वक्त सनातन का संग में रहना, सनातन का संग बिल्कुल छोड़ना नहीं। क्यों ऐसा बोला, ये बात है क्योंकि जगदानंद पंडित तो बच्चा नहीं, जगदानंद पंडित तो बच्चा नहीं जो सनातन का पीछे रहना है। और ब्रजवासियों का आचार निष्ठा जो है, जो जो है वो तुम्हारा समझ की बाहर है, वो तुम समझोगे नहीं कभी। इस, इसलिए हर वक्त पीछे रहना। तासबार आचार तुम्हें लोईते नारीबा, किंतु सनातन रूप गोस्वामी लोगों के लिए ऐसा नहीं बताया था, जब भेजा ऐसा नहीं बताया था। जो भी है, सनातन गोस्वामी पाद संबंध ज्ञान का आचार्य है। संबंध ज्ञान का आचार्य का साथ ही वृंदावन दर्शन करना विधि है। यहाँ तक कि जो मंत्रों, जो शिक्षा हमको मिलते हैं, जो मंत्रों गुरुजी ने दिए है संबंध ज्ञान के समय में, संबंध ज्ञान संबंध ज्ञान को स्थापित करने का नाम ही दीक्षा। दीक्षा का नाम क्या है? दीक्षा का वास्तविक अर्थ है जो जो शरणागत जीव है, शरणागत जीव वो बोले हमको बचाओ ठाकुर जी का और ले चलो, तत्व जिज्ञासा जिसका अंदर में आया है, जिसका अंदर में तत्व जिज्ञासा कोई तत्व जिज्ञासा का, का कोई प्रश्न नहीं है, वो तो वास्तविक पर वास्तविक रूप से Aprakrita जगत में जाने के लिए कोई तैयार नहीं है। तैयार है क्या? जिसका तत्व जिज्ञासा जागृत नहीं हुआ, कम से कम तत्व जिज्ञासा जागृत होना चाहिए। ये सनातन शिक्षा में यही दिखाया, सनातन शिक्षा प्रसंग में यही दिखाया कि सनातन गोस्वामी जी ने पहले ही और तत्व जिज्ञासा की। देखो कहाँ तक श्रीमद् भागवत जी महापुराण में भी जब शुरुआत हुआ तत्व जिज्ञासा की, सारे जगह, यहाँ तक कि वेदांतों का जो शुरुआत है, वेदांतों भी अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा, अर्थात हर विषय में पहले अपना पोजीशन संबंध ज्ञान को आविष्कार करना है। संबंध ज्ञान जब तक स्थापित ना हो जाए तब तक भजन का कोई प्रश्न नहीं है। जो भी है, इस, इस बात को सामने रखते हुए श्रीमान महाप्रभु से सनातन गोस्वामी जी को संबंध ज्ञान का आचार्य निर्णय किया, और संबंध ज्ञान का आचार्य निर्णय किया, और उसका साथ साथ जो आपका श्रुति स्मृति, जो श्रुति स्मृति पुराण आदि सारे छानबीन कर विचार करके जो आचार निष्ठा कैसे क्या कैसे गुरु ग्रहण है, गुरु का लक्षण, शिष्य का सारे आचार निष्ठा, सारे तमाम शास्त्रों को विचार करके स्थापना करने के लिए सनातन गोसाई को ही आदेश किया। ये सब द्वारा यही प्रतीत होता है, प्रमाण होता है कि महाप्रभु ये हमारा भजन मार्ग में श्री सनातन गोस्वामी जी को संबंध ज्ञान की आचार्य स्थापन किया। किसी बड़ा आचार्यों ने, अभी बड़ा आचार्य, पहले बड़ा आचार्य नहीं था, शिष्य था किसी का, श्रील वन गोस्वामी महाराज जी का शिष्य था, उन्होंने श्रील उन्होंने गुरुपाद पद्म Srila Bhakti Pramod Puri गोस्वामी गुरु महाराज का पास एक प्रश्न किए थे, महाराज हमारा जो गुरुपाद पद्म है, गुरुपाद पद्म के जो आदेश है, शिक्षा है और मंत्र दीक्षा दिए हैं गुरुजी, इसके बाद हमारा जो गुरुवर्ग है, गुरुवर्गों में एक एक गुरुवर्गों में विशेष विशेष है। जैसे परम पूज्यपाद केशव गोस्वामी महाराज में एक स्पेशलिटी है, विशेष है ना। श्रील गोस्वामी महाराज जी में विशेष है, परम पूज्य श्रीधर गोस्वामी महाराज में विशेष है। तो प्रश्न किए हम किसका शिक्षा ग्रहण करें? हमारा गुरुवर्गों का एक एक का एक एक स्पेशलिटी अलग है। जैसे परम पूज्य केशव गोस्वामी महाराज बताए तो जाम कीर्तन करने मत जाओ, अभी अभी तुम्हारा अधिकार नहीं हुआ, तुम अभी संबंध ज्ञान को आविष्कार करो, Harikatha सुनते रहो, वैष्णव का अनुगत्य करो, बड़ा जोर से कीर्तन करो। संकीर्तन के द्वारा महाप्रभु जी ने बताया सारे सिद्ध हो।
ऐसा जो है स्थिति, इस अवस्था में गुरुजी के पास प्रश्न किए क्या किया जाए। गुरुपाद पद्म जी बताए, देखो तुम्हारा सामने ठाकुर जी साक्षात हरित्य न समस्त शास्त्र रुक्तस्तथा बब्बते सब, यही तो बताए। साक्षात हरि गुरु रूप धारण करके तुम्हारा पास आए। साक्षात हरि का मतलब ये नहीं कि गुरु रासलीला शुरू कर दे, साक्षात बोला तो गुरु कृष्ण रास करता है, गुरु भी रास कर रहे हैं, ऐसा नहीं। साक्षात हरित्य न, इसका मतलब है प्रियत्व, अर्थात इतना एकदम इतना अपना है जो अभिन्न, मेरे से अभिन्न है। जैसे उद्धव, उद्धव उद्धव एक बूंद भी मेरे से अभिन्न नहीं है, जो उद्धव मैं हूं। इसका कहने का मतलब ये एकत्व दर्शन, प्रियत्व दर्शन, तुम मेरा बहुत प्रिय हो, जो तुम हो वह हम है, यह प्रत्यय दर्शन। तो इसमें ये विचार का कोई अधिकार नहीं है कि साक्षात हरि बोला तो गुरुजी भी रास करे और कृष्ण भी रास करे, ऐसा नहीं। शास्त्रोकारों ने विचार करके बताए विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद, जे भक्तों का भक्तों का कृष्ण भक्ते कृष्ण गुण सकली संचार, कृष्ण भक्तों का अंदर कृष्ण का सारे गुण का समाहार, कृष्ण का अंदर में जो गुण है सारे देखा जाता है। इसका मतलब ये नहीं कि कृष्ण का अंदर जो सराटत्व है, जो कुछ है और रासलीला आदि दिखाई जाता, ऐसा नहीं। विश्वनाथ चक्रवर्ती जी ने व्याख्या की, इसका मतलब है जे भक्तत्व, उसका जो डिवोशनशिप, डिवोश जो, जो, जो भक्त है, भक्तों का भक्तत्व बजाय रखते हुए भक्तत्व जो है उसको उस वो खराब ना हो जाए, जो भक्तों का जो गुणावली इसको सामने रखते हुए कृष्ण का जितना गुणावली आना चाहे आएगा। भक्तों का भक्तों का भक्ति जो है भजनीय वस्तु और ये भक्त है और भजन क्रिया है, तीनों को बैलेंस करते हुए जितना गुणावली कृष्ण से आना उचित है सारे आएगा। समझा मेरा बात? जैसे कोई उसका भक्तत्व है, जो भक्तो है, भक्तो पदों भी खराब ना हो जाए, हैं? ऐसे तो भक्तों में ठाकुर जी बहुत सारे अपना सब गुणावली दे देते हैं, लेकिन इसमें जो एकदम बिल्कुल रासलीला आदि सृष्टि प्रपंच ये सब गुण, ये सब गुण तो ठाकुर जी का एक्सक्लूसिव गुण है। ये सब बंशी बंशी बादन लीला, रासलीला, चार विशेष जो गुण है तो अलग से कृष्ण का ही है, ये इसमें कोई संदेह नहीं है। तो जो गुरुपाद पद्मों का रूप, हमारा गुरुपाद पद्मों का रूप पाकर करके बलदाव जी अनंत देव हमारा गुरु जी का रूप पकड़ करके हमको कृपा करने के लिए आए। ऐसे तो गुरु वैष्णव जितना सारे सदगुरु है, जितना सदगुरु और सदगुरु नहीं, जितना सारे सदगुरु तत्व है, सारे सदगुरु तत्व जो है एक जगह से आया है। माने गुरु तत्व जो है अखंड तत्व, गुरु तत्व जो है अखंड तत्व, ये अखंड गुरु तत्व से ये सब गुरु तत्व आए हैं। इसमें आप डिविसिव एटीट्यूड, अर्थात हम ये टूटेंगे, हमारा गुरु तुम्हारे, ये सब विचार नहीं चलता। फिर भी हमारा गुरु का रूप धारण करके हमको कृपा करने के लिए ठाकुर जी जैसे रूप पकड़ के हमारा सामने आए हैं, इनका दिखा और इनके जो दिखाया हुआ मार्ग है संबंध ज्ञान, ये हमको पहले नजर देना है, फर्स्ट अटेंशन। इसके बाद हमारा गुरुवर्ग जो है, सारे दिव्य गुरुवर्ग जो है, दिव्य गुरुवर्ग का किसी का उपदेश हमारा गुरुजी से बाहरी दृष्टि में लगता है कि अलग है। गुरुजी बोला ये जो अलग है बोल के तुम देख रहे हो, ये तुम्हारा दर्शन का गलती है। तुम अपना गुरुजी का जो दर्शन है और परम पूज्य केशव गोस्वामी महाराज का दर्शन, इस दोनों में हार्मोनाइज करने का चेष्टा करो। हार्मोनाइज कैसे सिमिट्री हो, ऐसे भक्ति करो जैसे गुरु तत्व लगेगा अखंड गुरु, तब तो देखोगे पूरा हार्मोनाइज हो गया। इसमें कोई तुम्हारा गुरु तुम्हारा गुरुपाद पद्म वाला ऐसे भजन करो ठीक है, और जो सदगुरु तत्व जिसको तुम गुरु वर्ग बोल के मानते हो, किसी किसी का दिखा, किसी किसी का शिक्षा थोड़ा बहुत अलग हो सकता, लेकिन तुम तुम जो भजन करते करते गुरु तत्व को अभिन्न देखोगे, ऑटोमेटिक तुम्हारा हृदय में आ जाएगा या हमारा गुरु जी जो बोला है वो तो ठीक है, ये जो बोला है ये भी ठीक है, इसमें गलती नहीं। ये विचार को हमने प्रतिवाद का ग्रंथों में बहुत बार परम पूज्य केशव गोस्वामी महाराज का विचार ये है, इसमें गलती नहीं है, ये है, ये सब प्रमाण उन्हीं का कृपा से करने का कोशिश की। पहला तुमको दीक्षा गुरु जो है, दीक्षा गुरु जिस मार्ग बताए जैसे बताए उसका ऊपर अटेंशन दो। उसके बाद गुरुपाद पद्मों का, हमारा गुरुपाद पद्मों का साथ जो दीक्षा हमारा जो जो गुरु वर्गों का मत का विशेष कोई पार्थक्य है नहीं, समझने का कोशिश करो, या तो उसको ही प्रश्न करो, हमारा गुरु जी ऐसा बोला आप क्यों ऐसे बोलते हो, वो समझा देगा। ऐसा करके गुरु तत्व का समाधान करना है, नहीं तो उल्टा हो जाएगा, अपराध हो जाएगा। और सारे गुरु पर गुरु वर्गों का एक एक का एक एक विशेष है, उसमें कोई ऐसा नहीं कि सब प्रभुपाद का सिद्धांत अलग हो गया, ऐसा नहीं। सारे प्रभुपाद का ही सिद्धांत को सामने रखते हुए सब अलग अलग विचार प्रस्तुत किए, उसमें कोई भेदभाव रखना उचित नहीं। और संबंध ज्ञान जो है, संबंध ज्ञान स्थापन किए दीक्षा गुरु, दीक्षा गुरु का पोजीशन सबसे ऊपर जब भी लिखा है, दीक्षा गुरु और शिक्षा गुरु में भेदभाव मत करो, एक ही है। दीक्षा गुरु और शिक्षा गुरु दोनों एक है, अलग नहीं है। संबंध ज्ञान दाता दीक्षा गुरु का साथ अविद्यो ज्ञानदाता जो अविद्यो आचार्य जो है, अविद्यो ज्ञानदाता जो गुरु आचार्य जो है, इसको अलग सा देखना उचित नहीं। किंतु गुरु तत्व अखंड तत्व, किंतु सुबह में जो विचार किया वो पूरा हम खुला नहीं बात को। हम बोले जो यदि अगर चारों संप्रदाय का अंदर में जो अप्रूव्ड है ऑथेंटिक संप्रदाय, चार चारों संप्रदाय में अगर देखा गया किसी संप्रदाय में, जैसे कि Vishnu स्वामी संप्रदाय में, रामानुजा मध्वाचार्य संप्रदाय में, किसी भी संप्रदाय में एकदम बढ़िया गुरु सदगुरु है, सिद्ध महात्मा, तो महाराज उसका कैसा व्यवहार करे उसका साथ? बोले महाराज उसका साथ व्यवहार ऐसा करना चाहिए, उसको सम्मान करो, उससे कृपा मांगो, सब मांगो, लेकिन अपना जो सिद्धांत तो है, गौड़ीय सिद्धांत है, महाप्रभु का विचार, इसको टॉपमोस्ट रखते हुए, पूरा सर्वोपरि सर्वोपरि रखते हुए, ये महाराज का जो हरिकथा है, इसमें जो सिद्धांत है, उसको जितना हमारा गौड़ीय संप्रदाय के अनुकूल है उसको ग्रहण करके, बाकी हमारा तो भजन का अनुकूल ये नहीं है, इसलिए अपमान नहीं करना। इसी जीवों को सही पात ने, हम रूपों को सही पात, रूप रूप को सही पात का जो बात उठाया था, सजाति रासे स्निग्धे साधु संगो सतो भरे, इसका मतलब नहीं है कि दूसरे संप्रदाय का साधु संगो को अपमान करो, बड़ा साधु का, ऐसा नहीं। इसका माने है आशय जो है, स्वजाति राशय, स्वजाति राशय मतलब आशय, जब जब किसी साधु का साथ हमारा आशय मिल जाए, आशय समझते हो, आशय समझ, जो अंतःकरण का जो अभिलाष है, आशय, अल्टीमेटली जो वस्तु को हम प्राप्ति करने के लिए हम भजन में जा रहे हैं, ये आशय अगर समान हो तो उसमें भजन का ज्यादा पुष्टि होगा।
ऐसे तो परमहंस व्यक्ति जो है किसी भी संप्रदाय का कोई आचार्य का कोई सद्गुण देखा, सारे सद्गुण है, हमारा जितना लेने का अधिकार है वो लेके अपना भजन को पुष्ट करे। परमहंस वृत्ति, दोष नहीं देखना। और बाकी है कि स्वजाति रासय स्निग्धे, अपना संप्रदाय का अगर ऊंचा है, कोई पहुंचा हुआ साधु है, वो सजाति रास है, गौरांग महाप्रभु का शिक्षा सामने रखते हुए अगर जा रहा है, तो इनके जो आशय है, हमारा जो आशय है स्वजाति आशय, स्वजाति आशय, उसका जो आशय है मेरा आशय समान है। ऐसा अवस्था में ऐसा साधु स्वजाति राशय स्निग्धे, स्निग्ध ऐसा साधु, स्निग्ध मतलब जो गुरुचरण में हंड्रेड परसेंट शरणागत और गुरुचरण का कृपा पे, यही स्निग्ध शब्द का अर्थ का माने। स्निग्ध अर्थ गुरुचरण का पूर्ण कृपा मिला है, पूर्ण कृपा बात तो गुरुचरण का जो आचार, गुरुचरण का आदर्श, गुरुचरण का सिद्धांत तो सारे शिष्यों का अंदर आया है, तभी वो स्निग्ध शिष्य। स्निग्ध शिष्य ऐसा नहीं कि चुपचाप बैठे रहा, किसी का जो झगड़ा नहीं करता, ये स्निग्ध शिष्य का लक्षण नहीं है, ये प्रभुपाद जी ने बताया। तो ये अवस्था में, ऐसा अवस्था में क्या है, अभी जितना जो गु, जो गुणावली है हमारा स्वजाति रासय स्निग्ध, ऐसा साधु का सत्संग करो, अपना भजन का पुष्टि होता है। नहीं तो अपना संप्रदाय में, अपना संप्रदाय में भी है, वो कुछ उल्टा सीधा देखे तो उसका, उसको शिक्षा गुरु बनाना मुश्किल है। जो देखे गुरु, हमारा गुरु जी से पूरा अलग है विचार, तो गुरुवाग गया तत्सब, गुरुवाग गया तत्सेवन अविरोधेन च अन्येषाम ओपि वैष्णवानम सेवनम श्रेयो। क्या बोला जीव गोस्वामी पाद? जीव गोस्वामी पाद जी ने बताया, गुरुवाग गया, गुरु का, गुरु जी का आज्ञा लेकर गुरुवाग गया तत्सेवन अविरोधेन च अन्येषाम ओपि वैष्णवानम सेवनम श्रेयो। जीव गोस्वामी पाद बताए कि हमारा गुरु जी का मूल, हमारा गुरु जी का आदर्श क्या क्या है, उसका कोई विघ्न ना हो जाए, इस बात को ध्यान रखते हुए गुरु का आज्ञा, गुरु जी का आज्ञा लेकर दूसरे कोई पहुंचा हुआ शिक्षा गुरु का सेवा कर सकते हो, उसमें कोई दोष नहीं, एक ही तत्व। जब आप देखोगे हमारा गुरु जी का चरित्र, स्वभाव, आदर्श इनका सब समान है, गुरु तत्व को अखंड देखना, गुरु तत्व को अखंड देखना। जैसे हम उदाहरण दे दे, जैसे हमारा नरोत्तम ठाकुर जी, नरोत्तम ठाकुर, नरोत्तम ठाकुर किससे दीक्षा लिया था?
लोकनाथ गोस्वामी जी से। लेकिन लोकनाथ गोस्वामी जी विविक्तानंद एकदम निरंतर भजन करते। लोकनाथ गोस्वामी का इच्छा का अनुसार अंतिम में जाकर कहाँ गया? जीव गोस्वामी के पास। ऐसा कितना उदाहरण, श्यामानंद बाबू भी गए, श्रीनिवास आचार्य गए, रामचंद्र कविराज गए। तो ये बात को ध्यान रखना, नहीं तो कभी भी उल्टा बुद्धि आ जाए तो आपका क्षति हो जाएगा। कभी संशय हो तो प्रश्न करना। तो ये सब विचार है। और श्री स्वरूप दामोदर जी को क्यों हम माने कि पूरा पूरा गौड़ीय समाज का आचार्य पद में अधिष्ठित कर दिया। किसको? स्वरूप गोसाई। स्वरूप गोसाई जी को क्यों हम माने कि चैतन्य महाप्रभु सारे गौड़ीय संप्रदाय का, पूरा गौड़ीय संप्रदाय का एकदम टॉप मोस्ट आचार्य बना दिया। कैसे हम समझे कहाँ है सब विचार? किताब पढ़ने से तो आएगा नहीं। है विचार है, जब रथ यात्रा का पहले जब गुंडीचा मंदिर मांजन हो रहा था, गुंडीचा मंदिर मांजन का समय जब पानी दे के सब साफा हो रहा था ना गुंडीचा मंदिर, जानते हो गुंडीचा मंदिर साफा होने का मतलब क्या है? गुंडीचा मंदिर साफा होने का मतलब क्या है? गुंडीचा मंदिर साफा होने का मतलब है हृदय सिंहासन को साफा करना। ये बात को हम कई बार कह चुके कि हृदय हृदय को अनंत देव का जो आसन है, ये अनंत देव को लाओ, हृदय को साफा करो, और उसके बाद ठाकुर जी सिंहासन में आके बैठे। इसी दर्शन को जगत का सामने स्थापन करने के लिए श्री चैतन्य महाप्रभु गुंडीचा मंदिर मांजन का लीला प्रकाश किया कि जैसे हृदय को ऐसा मांजन करना है। उसके बाद जब मांजन हो गया, उसके बाद भी कंकर पत्थर छोटा फूस पड़ा हुआ सब अपना झोली पे उठाया। मतलब मांजन हो गया लगता है, उसका बाद भी अगर कोई कुछ पड़ा हुआ है, अर्थात हमारा अंदर में कोई जरा सा भी कामना वासना अनर्थ कुछ भी कुछ भी अगर है, छोटा सा भी कामना वासना नहीं है, कामना वासना थोड़ा गंदा गंदगी थोड़ा, इसको भी क्लियर करने के लिए अंतिम में जब गुंडीचा मंदिर मांजन हो गया, उसके बाद चैतन्य महाप्रभु थे अपना कपड़ा को ऐसा उत्तरियों को लेके जितना सारे छोटा छोटा कांकर आदि सबको देखो इतना निकाला, अभी भी ऐसा करके निकाल के हृदय को बिल्कुल निर्मल बना दिया। चैतन्य चरितामृत में लिखा है गुंडीचा मांजन, गुंडीचा जी का मांजन ऐसा किया, क्या कथा बोले, गुंडीचा मंदिर को ऐसे मांजन किए, हमारा दुख हो रहा है, हमारा जो जो देना चाह, प्रभुपाद जी ने जाने का टाइम में बड़ा दुख करके बोला, जो चीज देने के लिए हम आए हैं वो दे नहीं पाए, हमारा स्फूर्ति नहीं हो रहा है, मैं क्या करूं, हमको क्षमा करना आप लोग, उल्टा हो जा रहा है। परिवेश दो तो होगा कथा, नहीं तो जाओ सब चले जाओ। चैतन्य चरितामृत में लिखा हुआ है गे निजो निर्मल चित्त जेन बाहिरे मेलिलो। निजो जो निर्मल चैतन्य महाप्रभु का अपना जो हृदय है, चैतन्य चरितामृत लिखा है, जैसे ऐसा गुंडीचा मांजन को मांजन किए जैसे मानो कि लगता है अपना हृदय को ये बिछा दिया, देखो हमारा हृदय ऐसा क्लियर लिखा दिया, इतना निर्मल हो तो चैतन्य महाप्रभु ने बोले आप तुम्हारा ये संकीर्तन करते करते चलो तो अंतिम में ठाकुर जी का दर्शन होके ही रहेगा, इसी जन्म में होगा, दूसरे जन्म के लिए अपेक्षा का जरूरत है नहीं। अब बताने के लिए जो उठाया था बात को, जड़ भरत जी महाराज अपना पहले तो भरत महाराज था, उसके बाद हुआ हरिण जन्म हुआ, उसके बाद जन्म हुआ अभी जड़ भरत। इच्छा करके जड़ भरत जी गूढ़ो मूढ़ो इवो यते, यते में it seems, लगता है कि वो पागल है, लगता है कि गूंगा है, बहरा है, बट not that, actually नहीं है वो। एक्चुअली ऐसे इच्छा करके बोले समाज का संगो, समाज का संग अगर इतना भयंकर है तो हमारा, हम कान पकड़ के बोलता अभी हम ऐसा संग नहीं करेंगे, समाज का किसी का संग हम नहीं करेंगे, क्योंकि ये संग मेरे को संसार में डालने वाला है। जो कपिल जी महाराज बताया ना, हैं, संगो यो संसतेर हेतु हो असस्व विहित असत्सु विहितो धिया। जो संसार में डालने वाला संग है, हर वक्त एक भक्तो जो है, साधु जो हर वक्त अलर्ट रहता है, वेरी अलर्ट। एक भक्तो इतना अलर्ट रहता है, इतना कॉन्शियस रहता है, कोई भी उसको फेंक दे भजन से संभव नहीं। गुरु वैष्णव सेवा का मतलब क्या है? गुरु वैष्णव पूर्ण चेतन अवस्था में उसका साथ रहते रहते जो रहता है उसका भी हालत ऐसा हो जाता, उसका भी हृदय इतना सच हो जाता, क्लियर हो, तुरंत समझ जाता है इसमें ये गड़बड़ी होगा, ये हम नहीं करेंगे। ये भजन का विचार।
सुबह का विचार अच्छा हो नहीं पाया, हम संतुष्ट नहीं हुए। कितना सुंदर अलग अलग जगह में हम व्याख्या किए ठाकुर जी का कृपा से, बड़ा दुख, ठाकुर जी हमको क्षमा करे। तो ये जो पालकी उठाने के लिए, पालकी उठाने के लिए लगा दिया किसको, कोई भी जगह ठाकुर जी का कृपा से ये अधम का कथा होता है तो पिन ड्रॉप साइलेंस, जितना लोग रहेगा, मोबाइल सब स्विच ऑफ, किसी का कोई बात नहीं, पिन ड्रॉप साइलेंस। यहाँ ही एक दिख रहा कैसा है, मार्केट में भी हुआ था, उतना ये नहीं था। तो ये जो है जड़ भरत जी महाराज कान पकड़ लिए, भाई हम हमको संगो नहीं करना है, इतना संसार संसार का सब कुछ छोड़ के अंतिम में ये सब छोटा मोटा विषय में हम फंस गया, और देखो कितना भारी हमारा पनिशमेंट हुआ। पनिशमेंट हुआ नहीं, ये तो भारत महाराज इतना बड़ा राजा है, सारा भारतवर्ष जिसका नाम पे हुआ वो गया, वो जिंदगी, इतना बड़ा प्रतापशाली राजा वो जिंदगी गंवाया। हरिण जन्म हुआ वो तो गंवा, वो, वो तो नष्ट हो गया, वो तो छोड़ दिया। ये भारत महाराज सोचा ये तीसरा जन्म है, इसी जन्म में हमको ठाकुर जी का पास जाना ही हमको सिद्धि मिलना ही है, और हम नहीं करेंगे, कान पकड़ लिया, हम किसी का संग नहीं करेंगे, बस करके इच्छा करके गूंगा बन के पागल बन के रह गया कि समाज का अंधी उसको उपेक्षा करे। ऐसे गुरु वैष्णव भी करता है। जब समाज में ये सब लोग ऐसा करता है तो परमहंस गुरु वैष्णव क्या करता है, गूंगा बन जाता है, पागल बन जाता है। हमारे विषयी पागल हमारे हमारे विषयी पागल बोलिया, हमारे विषयी पागल बोलिया अंगे थे दिवे की धूली, ये मेरा सिद्धि है। आप लोग अगर मेरे को पागल बोल के मेरा शरीर में धूली दो तो हम बच जाएंगे, हमको पूछेंगे नहीं, डिस्टर्ब नहीं करें, हमारा यहाँ चलो वहाँ चलो, ऐसे तो जाता ही नहीं है। ये व्रत महीना में ही थोड़ा बहुत एक जगह। तो हमारे विषय पागल बोलिया अंगते दिव्य को धूली। Shukadev Goswami ऐसा पागल का अभिनय किया, नंगा बाबा, बोलता भी नहीं कुछ, किसी का साथ बात नहीं, कुछ नहीं है। आज जितना सारे गुरु वैष्णव है वो भी अंतिम समय में शिष्य लोग बातें मानता नहीं, उपेक्षा किया हमको, इसलिए वो लोग भी बोबा बन जाता। सारे देखो जितना सारे गुरु वर्ग ऐसे को एक एक करके, संत गोस्वामी महाराज, बामन गोस्वामी महाराज, मेरा गुरु जी, सब इच्छा करके बोले जा, मेरे को चीट करने के लिए आया था ना, अब जा, ते लोगों को चीट करे।
गुरुजी बोलते थे कुत्ता का कुत्ता का लेज है ना, कुत्ते का पुछुआ, ये कुत्ता का पुछुआ जैसा घी दे के घी लगा के उसको खींचो वो सीधा नहीं होगा। ये बद्धजीव सब ऐसा ही है। जितना बोलो, जितना अपना चरित्र दिखाओ, अपना आचरण दिखाओ, अपना आदर्श दिखाओ, वो मानने वाला नहीं किसी भी हालत से। इसका मंगल होना ही नहीं, कैसे होगा? अगर बोले ऐसा बात क्यों क्यों क्या बोले बोलो? इतना सुविधा का बाद भी ये लोगों का जो स्वभाव है, चरित्र है, वो चेंज नहीं होने वाला होगा। इतना अपराध किया। जैसे रावण बोला, हम जानता है, वो लोग जानता है ये महाराज ठीक बोल रहा है, ये धर्म का बात, ये अधर्म का बात, ये रावण का माफी। जानामि धर्मम न च मे प्रवृत्ति, जानामि अधर्मम न च मे निवृत्ति, तया ऋषिकेश हृदय स्थित न यथा नियुक्तोस्मि तथा करोमि। ठाकुर जी इनडायरेक्टली जो बदमाश है, जो अपराध करता है, उसका भी बुद्धि भ्रष्ट हो जाता इनडायरेक्टली। ठाकुर जी तो नहीं करता, बुद्धि उसका उल्टा हो जाता, उल्टा रास्ता पे चला जाता, क्या करें बेहतरीन। तो यहाँ जो है जड़ भरत जी भजन करते करते चुपचाप रहे कि आचार आचरण हमारा आए तो पिताजी लगा देगा कि जा उधर पूजा करके आए और जा उधर शादी का मंत्र पढ़ के आ, लगा देगा कर्मकांडी। तो हम इससे अच्छा है कि पिताजी ए आचमन करके दिखा, आचमन करे उल्टा पलटा, गाधा है, इतना दिन से आचमन भी नहीं सीखा है बोल के एक, लेकिन क्या करे, वो तो इच्छा करके कर रहा है कि पिताजी अगर मेरे को अकर्मन अकलमंदी समझे बेकार तो हमको छोड़ देगा, डिस्टर्ब नहीं करे। ऐसे गुरु वैष्णव लीला करते, इच्छा करे पागल का माफी, जैसे कोई ना आए कोई डिस्टर्ब करे ना, बस आराम से भजन करे। गौर किशोर बाबा जी महाराज, बंशीदास बाबा जी महाराज, बहुत सारे वैष्णव है पागल का माफी रहते थे, जैसे पूरा पागल, कोई बाल उसका जो बातचीत है कोई कोई सिमिट्री नहीं है, क्या बात करता है, क्यों करता है, है? एक व्यक्ति आके गौर किशोर दास बाबा जी महाराज के बोला, भाई बाबा जी महाराज पूछे कहाँ से आ रहे हो? बोले वहां से आया और यहाँ दो कट्ठा जमीन खरीदा। गौर किशोर बाबा जी दो कट्ठा जमीन खरीदा, ये जो धाम है, धाम का एक धूली ब्रह्मा शंकर को नहीं मिला, तुम तुम्हारा पास इतना पैसा कहाँ से आया कि तुम दो कट्ठा जमीन खरीद ले, एक धूली मिलता नहीं और तुमको एक दो कट्ठा जमीन कौन दिया, इतना पैसा तुम्हारे पास कहाँ से आ गया? ये जो विचार है कितना अप्र, क्योंकि मेटेरियल आदमी तो समझेगा नहीं, जड़ा आदमी बोलेगा पागल है बाबा, बोलेगा तो कि वो उसका मतलब का बात है नहीं, कि तो बाबा जो बात बोला वो कितना ऊंचा बात है, कितना अनुभव की बात है, जड़ जगत का आदमी अनुभव नहीं कर पाता, असंभव है। तो यहाँ जो है एक दफे तो आपने जो वृषलपति पकड़ के लेके गया वहाँ भद्रकाली के सामने बोली चढ़ाने के लिए, वो तो उसका बात उसका कहानी सुबह में बताए। आ यहाँ जो है जो ये जो सिंधु सौवरीपति और ये क्या की इसका जो पालकी है, शिविका है, शिविका का एक आदमी कम पड़ा और इसमें पालकी नहीं चल रहा है, उसे एक उसको कि वो ऐसा ही रहता था ना, ये ये ठीक है इसको लेके चलो, अरे चल, और चला गया, जो जहां ले जाए जो खाने दे पागल को वही करता है, चल लेके गया पालकी में लगा दी। जो पालकी वो तो सिद्ध महात्मा है और वो पालकी चलाना नहीं जानता कैसे, इसलिए बोला संसर्गी को दोष, संसर्गी को दोष एव नुम नूनम एकस्वापि सर्वेषां संसर्गिकानम भवितुम अर्हति। अगर सब एक संग में है, उसमें एक का अंदर में दोष दर्शन दोष हुआ, विशेष दोष, बाकी जो आदमी एक साथ दूसरे का एक दूसरे का साथ पीती है, एक साथ रहता है, एक साथ समझो कि पांच आदमी दस दस तुम गुरु भाई मिलके रहते हो, एक का अंदर में एक विशेष दोष है, वो गुरु जी का कर्तव्य है ये दोष को निराश कर, तो दोष को हटाए, क्योंकि वो दोष को रख वो दोष को रख दिया जाए तो टुडे और टुमारो, आज नहीं तो काल वो दोष बाकी आदमियों में फैलेगा। इस बारे में हम कल चर्चा करेंगे। गुरुजी जब दीक्षा देते हैं किसी को पतित रख के दीक्षा नहीं देते, इस बारे में काम हम चाहते, बड़ा अबाक बड़ा आश्चर्य दर्शन है। जब गुरु वैष्णव किसी को दीक्षा देते हैं तो उसको पतित छोड़ के दीक्षा नहीं देते। ये आजकल का सिस्टम हम जानते नहीं, हमको क्षमा करना, हम शास्त्रों का बात बोलने बैठे, किसी का चर्चा नहीं करने बैठे। तो जैसे आलू का बोरा में दो आलू खराब हो गया, तुरंत तो आलू को छांट के फेंको, वो आलू रहे पूरा बोरा पूरा खराब हो जाएगा, पूरा बोरा को फेंकना पड़े, है ना। एक बोरा में दो आलू एक आलू खराब हो जाए, वो आप अगर आप अगर उसको इग्नोर करोगे, आ, क्या हुआ है एक आलू, वो आलू से क्या बाकी जितना साले आलू पूरा खराब होके आपका पूरा बोरा खराब हो जाएगा। इसलिए इधर बता सिद्धांत का बात है, सांसार्गी को दोष एवं नूनम एक स्वापी सर्वेशम संसर्गिकानम भवितुम मर्हति, ये होगा ही, उसमें कुछ करने का नहीं। जब ऐसा बोला तो सौभरीपति जो राजा अपने को राजा मानते हैं, हम सब जो बैठे हुए हैं हम सब का सबका परिचय क्या है, कोई समझा?
नित्य स्वरूप का हमारा जो स्वरूप, जीवेर स्वरूप है कृष्ण नित्य दास, ये तो बोलने का बात, हम तो ये मुखस्थ करके बोल दिया, लेकिन इसको जो हृदय में अनुभव करे तो सारे समस्या का समाधान हो जाए। समाज में किसी का साथ किसी का लड़ाई नहीं होगा, मठ में भी लड़ाई झगड़ा कुछ नहीं होगा। ये अगर ये मिनिमम चीज को समझ में आए, ये मिनिमम चीज है, मिनिमम तो सम, थोड़ा बहुत समझ में आए, फिर इसको भजन करते गए तो स्वरूप सिद्धि हो, अर्थात जो समझ में आए उसको अनुभव में आए, ठीक है, तब तो लड़ाई बंद हो जाए, लेकिन होने वाला नहीं। तो इधर जो है, जो ये जो सीवी का वहन कर रहे हैं, तो स्वाभाविक है, ये चलाना नहीं जानता। और बात है, रास्ते रास्ते में चलते चलते किसी जगह चेंटी आ गया, किसी जगह कोई कीड़े मकोड़े आ गया, जड़ भरत जी वैष्णव है, उसको बचाने के लिए पैर को ऐसा करके छलांग, पैर के सामने आया ऐसा, तब सीवी का क्या पालकी जो है ऐसा ऐसा हो रहा। तो राजा जो है अपने को राजा समझता है, ए सबुरपति राजा, पालकी से ए ठीक से चलाओ, ठीक से चलाओ, नहीं तो शिक्षा दे देंगे, ऐसा करके गाली दे रहा ऊपर से। तो वो कुछ नहीं बोला। फिर चलते चलते फिर गाली देना शुरू कर दिया, क्या रे तुम्हारा दिमाग में आ नहीं रहा है कि क्या बोल रहा हूं, हैं, चिकित्सा कर दे, शिविका से उतर कर चिकित्सा कर दे, थोड़ा ट्रीटमेंट कर दे तो ठीक हो जाएगा। तुम बहुत, तुम्हारा शरीर तो खूब दुर्बल है, ऐसा तो जड़ भरत का शरीर ऐसा है तगड़ा, इसे उल्टा बोल रहा है गाली देने के लिए, हाँ तुम तो बड़ा दुबला पतला हो, तुम्हारा लिए तो काम ठीक नहीं है, ऐसा कर गाली दे रहा है उल्टा। जड़ भरत जी कुछ नहीं बोला। बाद में जब बहुत बोलना शुरू कर दिया जड़ भरत जी महाराज, तो आजू बाजू में देखा कोई तो है नहीं हमको जानने वाला। जड़ भरत जी देखे हम हमको जानने वाला कोई ना, अभी हम मुख खुला, जबान को खुला, जबान को खुल के बोले, देखो ब्राह्मण, वो जो जड़ भरत जी बोले, आप जो मोटा पतला, आपका क्षमता नहीं, ये सब बातें कह रहे हो, ये सब बात किसका लिए कह रहे हो? ये शरीर का लिए कि आत्मा का लिए? क्योंकि आत्मा तो कोई, आत्मा का जो स्वास्थ्य है वो तो अलग चीज है। जो प्रभुपाद जी कहते थे, এই জড়জগতের লোকগুলোর চিৎস্বাস্থ্যকে উদ্বোধন করতে আমাদের লক্ষ লক্ষ গ্যালন रक्त व्यय करते হবে। बांग्ला में बोला, ये समाज का जितना सारे पतित आदमी है, ये पतित आदमियों के लिए हमारा जो ये समाज गौड़ीय मठ का जितना सारे चेतनशील जितना सारे भक्त है, सारे गैलन गैलन रक्त व्यय करने के लिए तैयार रहो। फिर भी गारंटी नहीं होगा कि नहीं होगा, कोई गारंटी नहीं।
तो ये जो है आप चित्त शास्त्र, चित्त शास्त्र जानते हो किसको बोलता है? शरीर का शास्त्र मतलब लोट, मोटा, लंबा, खाटा, सुंदर है, ऐसा नहीं। चित्त शास्त्र मतलब अपना जो चिद आत्मा है वो आत्मा का कितना तरक्की हुआ, कितना इंप्रूवमेंट हुआ, रियलाइजेशन कितना ऊंचा गया, चेतना का विकास कैसा हुआ। एक शब्दों में कह दे, चेतना का डिग्री का उन्मेष कितना एक्सीलेंट हुआ, उसको बोले चित चित्त शास्त्र। अगर चित्त शास्त्र नहीं है, बाहरी दृष्टि में इतना बड़ा शास्त्र बना के बैठ गया हम, कुछ नहीं होगा। जड़ भरत जी महाराज बोला, महाराज आप जो कह रहे हो कि हमको चिकित्सा करोगे, आप तो दुबला पतला हो, आप तो मोटा नहीं हो, ऐसा आप किस विषय में बोल रहे हो? कि आत्मा का विषय बोल रहे हो को शरीर का विषय? आत्मा का तो कोई शास्त्र होता नहीं ऐसा आप जो मीनिंग कर रहे हो। तो शरीर जो बाहरी शरीर का जो मोटा है, लंबा है, पतला है, दुबला, ये सब तो आता है, लेकिन आत्मा का तो ऐसे विचार आता नहीं, ये तो अनात्म विचार। ऐसा जो बोला तो उसका कई विचार है। हमारा पास समय, हम षष्ठ ग्रंथ में आप जाना ही है आज, कि आप लोग समय नहीं दे रहे हो, हम बड़ा दुखी है इधर आके, बहुत दुखी। तो ये जो है अंतिम में क्या हुआ, जब देखा ऐसा तत्व ज्ञान बता रहे री महाराज, हमने किताब और कितना बड़ा अपराध किया, इतना बड़ा महापुरुष के द्वारा अपना पालकी उसका घाड़ में लिया, हम बैठ गया हैं, हाय हाय राम बोल के छलांग लगा के कूद पड़ा नीचे और पैर पकड़ के रोना से बोलो कौन हो आप, आप कौन हो ये बताओ, आप कौन हो ऐसा बताओ। कस्तम निगूढ़ोश्चरसी द्विजानम विभोर्षि सूत्रम कतमो अवधूतो कस्यासि कुत्रत्व इहापि कस्मात् खेमायो नश्चेद असिनो तो शुक्लो। कस्तम निगूढ़ो चरसी द्विजानम, कस्त्वम तुम कौन हो जो दिजो का रूप बना, दिजो समझ में नहीं आता क्योंकि पैता जो है उसका जनु ही है इधर लगा हुआ है कोमड़ में, कि समझ नहीं पाए कि हम ब्राह्मण हैं। एक पैता जो है, पैता को ये इधर लगा के रखा है गोल करके कोमड़ में। <laughs> कस्त्वम कस्त्वम तुम कौन हो, निगुरोश्चरसी गुप्त रूप में समाज संसार में विचरण करने वाले आप कौन हो। द्विजानम विभर्ष सूत्रम कतम अवधूत, आप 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 कौन अवधूत है, लगता है कि आप अवधूत हो। और एक आप जो है ऐसा जो स्थिति और कहाँ रहते हो, किसका संतान है, आपका परिचय क्या है, ऐसा आज यहाँ कैसे आ गया? जैसे हमारा लोग आपको पकड़ के पालकी सेवा में लगा दिया, एक तो हमको आश्चर्य लग रहा आपका माफी आदमी। और यदि अगर हमारा मंगल के लिए आए हुए हो, हमारा मंगल ना हो जाए तो आपका परिचय देना ही पड़ेगा। अब खोलो, आपका जवान खोलो, कौन हो आप, क्या शुक्ल हो? शुक्लो जैसे सत्ययुग में शुक्ल है ना, शुक्ल रूप भगवान कपिल, शुक्ल रूप आपको कोई हो ऐसा कोई गुप्त रूप में विचरण करने वाले? तो ठीक से बताओ, क्योंकि हमारा मंगल अमंगल का प्रश्न है। हमारा बड़ा भारी अमंगल हो जाए, आप अगर मंगल के लिए आए हो तो आपको बताना ही पड़ेगा, क्योंकि ये बड़ा सोच में पड़ गया हम, बड़ा चिंता में चिंता आ गया हमारा। नाहं विशंके सुरराज वैरात नस्तार्कशूलात्न जम सदंडात नागनार्कनि नागनार्क सोमा नीलवित्तपास्त्रात छंके वृषम ब्रह्मकुलावमानात्। ना हं ना अहम विशंके सुरराज वज्रात। सुरराज माने इंद्रो का जो वज्र है, ए मार के शेष कर दे, उसको भी हम डरता नहीं। ना हम विशंके सुरराज वज्रात न तार्क शूला। तार्क मतलब शंकर, शंकर का बहुत नाम है, इसका नाम तार्क। वो जो शूल उठाए वो भी हम डरता नहीं। नाम विशंक सुरराज वज्रात न तार्क शूलात। और जमो सदना, जमराज अगर बोले मार के खत्म कर दे, हम डरता नहीं। नागनार को सोमा नीलवित्त वस्त्रात, अग्नि देव का जो अस्त्र है सोम अर्थात जल देवता जो है, हैं भाई ये जो है नागनार को सोम, सोम मतलब चंद्रमा, चंद्रमा का अस्त्र जो है, अनिल वायु, वायवीय अस्त्र, किसी से हम डरता नहीं, सबसे हम डरते रहते हैं हर वक्त। भीषम ब्रह्मकुल गुरु वैष्णव का अपमान हो जाए, इसमें ठाकुर जी क्षमा नहीं। ठाकुर की जो तक भले शास्त्रों में सिद्धांत है चैतन्य ठाकुर जी को गाली देने के लिए नाम लिया, ठाकुर जी को गाली देने के लिए कृष्ण नाम उठाया, उसमें भी कृष्ण नाम मंगलदायक है। हैं, गाली देने के लिए उठा, दत्तर कृष्ण रख तो छोड़ तो हैं। इसीलिए देखो इसमें आएगा षष्ठ स्कंद में, जो कैसे भी हो सांकेतम परिहासम स्तोवम हेलनमेव वा वैकुंठ नाम ग्रहणम अशेष अगहरणम विदु।
मुसलमान काजी जो है, काजी जी को उद्धार करने के लिए चैतन्य महाप्रभु जब गए, उसका पहले क्या क्या हुआ था? काजी का पास मुस्लिम प्यादा आके बोलता है, काजी जी ये सब कृष्ण कृष्ण हरे हरे बोल रहा है ऐसा ऐसा। तो प्यादा काजी जी बोले, वो तो कृष्ण कृष्ण बोलता है, तुम क्यों कृष्ण कृष्ण बोल रहे हो, हैं तुम्हारा क्या दिमाग खराब? बोले क्या करे, वो लोगों को देख के हंसी लगता है कि कोई रामदास कोई हरिदास हरि हरि बोले, जैसे दूसरे का कोई हरण कर ले वस्तु, हमको वो हंसी लगता है। और जबान पे एक दफे कृष्ण नाम आया तो छूटता ही नहीं। बोले वो लोगों को देख के हंसी लगता है, हैं कृष्ण कृष्ण बोलते रहते, हरि हरि बोलते रहता है। हाँ, हम उसको मजा करके हरि बोला तो हरि बोलने का हमारा जबान से हरि निकालते ही नहीं, हरि बैठ गया, क्या करे। काजी का साथ विचार करके महाप्रभु बोले, ये काजी को स्पर्श करके बोला, तुम बड़ा भाग्यशाली पूर्णवान हो, हरि कृष्ण राम ये तीन शब्दों को उच्चारण कर दिया, तुम्हारा मापिक पवित्र कोई नहीं है, बोल के स्पर्श करके बोला, तुम आप बड़ा पवित्र हुआ। ऐसा जो नाम है, ये जो ठाकुर जी है, ठाकुर जी स्वयं क्षमा नहीं करते, वैष्णव अपराधी को ठाकुर जी क्षमा नहीं करते। इसी इस चीज को हम बड़ा हमारा डर है इस जिसमें क्या करे। ब्रह्मकुल अवमानत, ब्रह्मकुल अवमान के द्वारा जो हालत पैदा हो जाए महाराज, उसको हम बड़ा डरते हैं। हम इससे बढ़कर और कुछ हम हमको कोई ये नहीं है, छोड़ो ऐसा बात। ऐसा करके धीरे धीरे उसका बंधन किए। उसके बाद ये जो जड़ भरत जी हैं, बड़ा भारी लंबा चौड़ा तत्व ज्ञान को उपदेश देना शुरू किया, क्योंकि ये सौभरीपति जो है ये भी इसका गुरु जी का गुरु जी का आश्रम में जाने वाला था। वो पालकी करके वो भी गुरु जी का आश्रम में जाना, अचानक रास्ते में असली गुरु का दर्शन हो गया और जो शिक्षा है ऐसा मिल गया। मिलने के बाद वो बड़ा कित कितार्थ हो गया। भले ऐसा करके पूरा जो तत्व ज्ञान उपदेश किए और अंतिम में जो उपदेश है, बोले देखो गुरोर हरेश चरणोपस मजे गुरोर हरेश चरणोपसा उपासनास्त्रो जो ही वालिक व्यालिकम स्वयं आत्ममेशाम मतलब गुरोर हरेश चरणोपसनास्त्रो, अर्थात गुरु चरण का, हरिचरण का उपासना रूप जो अस्त्रो है, इसके द्वारा यही काट के फेंको आपका बंधन को। आपका जो मिथ्या जो मिथ्या जो बंधन है, आप आप सौभरीपति राजा बन के जो एक, एक उपाधि लेके बैठे हुए हो बैठे हुए हो, ये उपाधि जो है ये सब हर हालत में बेकार है। आपका जो उपाधि है, मैं सौभरीपति हूँ, मैं सौभरीपति हूँ, ऐसा करके राजा जो है अभिमान लेके बैठे हो, ये सब क्या करो, गुरु बहुत सावधान होकर गुरु और हरि चरणोपसनारूप अस्त्रों के द्वारा वही वलिक अर्थात मिथ्याभूत आपका परिचय को काट डालो। गुरो हरेश चरणोपसना चरो चरणोपसनास्त्रो जो ही वालिकम स्वयं आत्मो मेषाम, ऐसा करके गुरुचरण उपदेश करने के लिए बताए। उसके बाद तत्वज्ञान जब हृदय में स्फूर्ति हो गया रुहुगण का, सौवरीपति राजा का, तब वो ये जो ब्राह्मण है, जो गुरुजी जिन्होंने तत्वज्ञान उपदेश किए, तब तक तत्वज्ञान का उपदेश प्राप्त नहीं हुआ जब तक वो शरणागति नहीं हुई। जब शरणागत हो गया रोते रोते, तभी वास्तव तत्वज्ञान का उपदेश भी दिया और उस उपदेश धारण भी कर सका। इसके बाद रूहगण जो है अभी स्तुति कर रहा है गुरुजी को, नमो नमो कारण विग्रहायो स्वरूप तुच्छीकृत विग्रहायो नमो अवधूत द्विजबंधु लिंगो निगूढ़ नित्वानुभावाय तुभ्याम नमो नमो कारण विग्रहायो स्वरूप तुच्छीकृत विग्रहायो नमो अवधूत द्विजबंधु लिंगो निगूढ़ नित्वानुभावाय तुभ्याम। ऐसा करके रुहुगण बोले, हे जोगेश्वर, ईश्वर का नय ईश्वर का माफिक लोक संरक्षणार्थो आपका शरीर धारण, आपका तो वास्तविक जड़ शरीर नहीं है, आप ये शरीर लेके इस जगत में, दृश्य प्रपंच जगत में आप सबको का मंगल के लिए विचरण करते, परमानंद स्वरूप, परमानंद प्रकाश द्वारा तुच्छीकृतो देहो यहार, अंदर में स्वरूपभूत देव है ना, इसलिए बाहर में तो मोटा पतला ऐसा बताया, इसलिए बोल रहे हैं जे परमानंद प्रकाश द्वारा तुच्छीकृत देहो और द्विजबंधु अर्थात निंदित तो ब्राह्मणेर वेश। द्विजबंधु किसको बोलता है? जो ब्राह्मण कुल में आविर्भाव हुआ लेकिन निंदा कर्मों में जुड़े हुए हैं, इसका इसलिए इसका नाम है द्विजबंधु। हम्म द्विजबंधु। अश्वत्थामा भी द्विजबंधु हो गया था, अश्वत्थामा। अर्थात निंदित ब्राह्मणेर वेश द्वारा नित्यानु नित्य अनुभव रखने वाले जो आप हो प्रच्छन्न, आपको हम नमस्कार किए। और इसके बाद बोले देखो, जरामयार्तस्य यथा हो अगदम स्वात निधागत निधागदग्धस्य यथा हिमाम्बो। बोले जरामयार्तस्य यथा अगदम स्वात निधागदग्धस्य यथा हिमाम्भो कुदेह माना हि विदाष्ट दृष्टेर ब्राह्मण वचस्ते अमृत मौषधम में। हे ब्राह्मण, ग्रीष्मकाल के समय बड़ा तृष्णा लगा है, बहुत पानी का प्यास लगा है। इसी समय अगर किसी ने बड़ा ठंडा पानी पिला दिया तो किसे आनंद होता है। प्यास से जान जा रहा है, प्यास के मारे जान जा रहा है। इसी समय अगर किसी ने शीतल पानी पिला दे तो इसका कितना आनंद। और जड़ाग्रस्त हुआ, रोगग्रस्त हुआ, उसको अगर उसका अगर औषधि दिया जाए, ऐसा औषधि जो उसका बीमार हट जाए। जरामयार्तस्य यथा गदम स्वात निदाग दग्धस्व यथा हिमाम्बो कुदेहो माना ही विदष्ट दृष्टि ब्राह्मण वचस्ते अमृतम औषधम में। आपका जो अमृत तो आप बरसाया, वो लगता है ये सब जो हम बताया था ना, ठंडा गर्मी का समय में पानी, रोग रोगी का लिए औषध, इससे भी बढ़ के बड़ा आनंद हुआ। इसका पर बाद स्तुति करने के बाद फिर ब्राह्मण जी, वो जो जड़ भरत जी, फिर कोई थोड़ा बहुत उपदेश किए। इसके बाद एक विशेष उपदेश ध्यान रखना, ये उपदेश को भूलना नहीं कभी, हर वक्त। जो जड़ भरत जी कह रहे हैं कि देखो रूहगण, ठाकुर जी तपस्या का भी तपस्या के द्वारा संतुष्ट नहीं होता है। आप बोलोगे हम संसार धर्म करेंगे, प्रजापति धर्म, हैं, ब्रह्मचर्य पालन करेंगे और वेद आदि पाठ करेंगे, सब कुछ करेंगे, जल सूर्य अग्नि को हम आराधना करेंगे, ठाकुर जी का विभूति जानकर, कुछ नहीं होने वाला, कुछ नहीं होगा। कुछ भी कर लो, बड़ा भारी लंबा चौड़ा साधन भजन दिखाओ, लेकिन कुछ फायदा नहीं होने वाला। इसलिए रूगन को वास्तव उपदेश किए, रूगन सुनो, रूगनई तत्तपसा न याति न चेजया निर्वपनाद गृहाद वा न छंदसा नैव जलाग्नि सूर्यैर बिना महत्पाद रजोभिषेकम। क्या बोला, क्या बोला? रुगण रुहुगणै स्वतपसा न याति न चेजा न च इज्जया, इज्जा माने पूजा, निर्वापनाद गृहाद्वा न छंदसा नैवो जलाग्नि सूर्यैर बिना महत्पाद रजोभिषेकम। जब तक तुम महत व्यक्ति महान पुरुषों का चरण का सेवा नहीं करोगे, कुछ भी पढ़ लो, वेद पाठ करो, बहुत तपस्या करो, कुछ नहीं होने वाला। रूहुगणैस्तपसा न याति न चेज्जया निर्वपनाद गृहाद्वा न छंदसा नैव जलाग्नि सूर्यैर बिना महत्पाद रजोभिषेकम, बिना महत्पाद रजोभिषेकम। यत्रोत्तम श्लोक गुणानुवादः प्रस्तूयते ग्राम्य कथा विघातः निषेवमानं मनोदीनं मुमुक्षोर्मतिं सतीं यच्छति वासुदेवे। यत्रोत्तमो श्लोक गुणानुवादः प्रस्तूयते ग्राम्य कथा विघातः निषेवमानमनुदिनं मुमुक्षोर्मतिं सतीं यच्छति वासुदेवे। यत्रोत्तम श्लोक गुणानुवादः, यत्रो उत्तम श्लोक गुणानुवाद, जहां Harikatha कीर्तन चल रहा है, यत्रो उत्तम श्लोक गुणानुवादः प्रस्तूयते, जहां उत्तम श्लोक भगवान परात्पर अखिलेश्वर हरि का गुण कीर्तन हो रहा है, वहां ग्राम्य कथा हो नहीं सकता। हो सकता? ग्राम्य कथा हो नहीं सकता, फिर भी इधर हो रहा है। कैसे हो रहा है ठाकुर जी जाने, लिखा हुआ है यत्रोत्तम श्लोक गुणानुवाद को संभव ही नहीं। जहाँ ठाकुर जी का हरि कीर्तन हरि वहां ग्राम्य कथा कैसे होगा?
ग्राम्य कथा बोलना संभव नहीं, ग्राम्य कथा आएगा कैसे? यत्रोत्तम श्लोक गुणानुवाद प्रस्तूयते ग्राम्य कथा विघाता। ग्राम्य कथा को धक्का लगाने वाला, ग्राम्य कथा अगर उठे उसको धक्का लगा देगा। और ऐसा जो निर्मल Aprakrita कथा कीर्तन निषेव्यमानम अनुदीनम, अनुदीनम मने किसी ऐसा दिन नहीं गया कि हरि कथा कीर्तन हमारा कानों में नहीं गया, हम कीर्तन नहीं किया, रोटी खा लिया, ऐसा ना हो। ऐसा दिन ना जाए जिस दिन हरि कीर्तन हरि कथा हुआ नहीं लेकिन हम खा लिया, ऐसा ना हो, उससे पहले हमारा मौत आ जाए। तो निशब्यमानम अनुदीनम, ऐसा दिन जो है निशब्यमानम अनुदीनम, हर वक्त चौबीसों घंटा किसी काम में हो, हर वक्त अंतर में अंतरे निष्ठा करो वाज्य लोक व्यवहार अचिरात कृष्ण तवाय करिबे उद्धार। अंतर में निष्ठा करो। हम गुरुजी को अंतिम समय पर पूछा, गुरुजी आप जा रहे हैं तो किसका संग करे, हालत तो बहुत खराब है। गुरुजी बोले आप क्या सोचते हो गुरु तत्व, हाँ हम जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, हम रहेगा ना, हाँ ठीक है, हम याद करते रहना। गुरुजी बोला गुरु वैष्णव का कंटिन्यूअस शरण में रहना, जो बातें बोला है उसको गुंजन होते रहेगा, वो शिक्षा दिया उसे उसका लिखित रूप में, आजकल तो डीवीडी भी सब मिलता है, हरि कथा सुनो दिन रात, पूरा गौड़ीय मठ का सिद्धांत तो सुनो, सुनते रहो। और चैतन्य भागवत है, इसका पाठ कर डेली, चैतन्य भागवत का पाठ भक्ति विनोद ठाकुर ने इट्स ए मास्ट, हर जीव के लिए रोज पाठ करना चैतन्य भागवत। ऐसा एक दिन में ना आ जाए चैतन्य भागवत पाठ किया नहीं, अब खा लिया, ऐसा ना हो। गीता का दो श्लोक पाठ करो, गौड़ीय भाष्य पढ़ो, आप प्रवचन है तो सुनो, बड़ा सुंदर लगेगा। गीता का प्रवचन अगर सुनो, पूरा विचार तो हुआ नहीं, सुनो तो बहुत आनंद लगे, क्योंकि पढ़ने में पूरा पढ़ो तो समझे मुश्किल लगता है। तो ऐसा निशब्द मानम अनुधीनम, ऐसा जो दिन रात ये सब ठाकुर जी का Aprakrita कथा कीर्तन को सुनते रहे तो मुमुक्ष और मतिम सतीम जच्छति वासुदेव। मुमुक्ष व्यक्ति जो है उसका भी मति जो है वो सती बन जाता। मति मति दो किस्म का होता है, एक सती है एक असती है, दोनों है ना, तभी तो बताया मतिम सतीम जच्छति वासुदेव। असती मति कौन है? मैं असती मति है जो जो असती वेश्या का माफी का आचरण करते। हमारा बुद्धि विचार तो यही करता है ना, रघुनाथ गोसाई को यही तो बताया है, प्रतिष्ठा सधिष्ठा सपचरमणि में हृदय नटेत।
आ तब तक प्रेम रूपी जो विषय है कि कैसे हमारे हृदय में प्रेम आए आए प्रेम तो आएगा नहीं, कैसे आए? कहाँ प्रेम संपत्ति है और कहाँ हम है? अरे बाप रे बाप, कहाँ प्रेम है और कहाँ हम हैं, इस अवस्था को सोचो। तो मुमुक्षोर मोतिम सतीम गच्छति वासुदेवे, जिसका दुष्टा मोती है, मोती को असती स्त्रीलिंगो व्यवहार किया गया, बुद्धि को भी। अरे ये मोती जो है, ये जो दुष्टा असती रमणी जैसे ऐसा ही आचरण करते हैं। हर वक्त थोड़ा सी सुजोग मिले तो उल्टा काम में लग गया, जितना भी बोलो कुछ नहीं हो। तो मुमुक्षुर मतिम सतीम गच्छति वासुदेवे, असती मतलब विषय में रमन करने वाली, और सती मतलब गुरु वैष्णव में मन लग गया, तत्व में मन लग गया, भजन में मतलब मतिम सतीम गच्छति वासुदेवे, वासुदेव नामक जो तत्व है उसमें हृदय बिल्कुल लग जाएगा। ऐसा करते करते बहुत सुंदर उपदेश। उसके बाद भवाटुबी का वर्णन की, जे इस जगत में जितना सारे आदमी चलते हैं, भवाटोबी, भवाटोबी जानते हो, ये पृथ्वी जो है इसको भवाटोबी बोला है। भवो अटबी, भवो युक्त अटबी और भवाटोबी। भवाटोबी में गमन करते करते बद्ध जीवों का कैसे कब क्या हालत हो जाए, ये सब विषय में सुंदर सुंदर वर्णन है वो भवाटोबी के बारे में, सुन के शर्म आ जाएगा। इसके बाद बोले रोहुगण, ये जो तत्व विज्ञान हमने अभी बताया भवाटोबी, तुम भी तुम भी ऐसे हो। रोहुगण तम ओपी ही अधन्य अश्व हैं सन बोलছেন संन्यस्त दंड कृतभूत मैत्र असत जितात्मा असत जितात्मा हरिसेवया सीतम ज्ञानासीम गनासीम आदायो ज्ञानासीम आदायो ज्ञान असीम आदायो तरासी पारम। अंतिम उपदेश बोले रोगन तुम भी ये भवसागर को पार करने के यही बोलचे रुहुगन तमपि ही अधन्य अश्व, यही जो भवसागर हैं, तुम संन्यास ग्रहण कर लो, अर्थात संसार का जो विषय असर है इस सब मन को उठा लो। संन्यस्त दंडो कृतभूत मैत्र, सारे भूतोग्राम हैं, किसी को दुश्मन मत समझो, सबका साथ समझो कि सब हमारा दोस्त है।
कृतभूत मैत्रो, किसी को दुश्मन मत समझो, किसी को हिंसा मत करो, किसी का हिंसा मत करो। जैसे पालकी चलाने का टाइम में जाने का टाइम कीड़े मकोड़े आ गए, वो पार को ऊंचा करके उधर पैर रखा, कीड़े मकोड़े हैं, कोई जो आ, क्या कहे वो ये आ गया, चेटी आ गया, उसको बचाने के लिए पैर को ज्यादा ज्यादा करके बढ़ाया। से रुगन तमपि ही अधन्यस्व संन्यस्व दंडो कृतभूत मैत्रो असज्जितात्मा, तुम्हारा जो असत आत्मा को जय करो अभी। हरि सेवया, हरि गुरु वैष्णव सेवा का पहले भी बताया। और सीतम ज्ञानासिम आदायो तरासी पारम, ज्ञान नामक जो अस्त्र है इसके द्वारा तुम्हारा अज्ञान का जो मूल है उसको काट के फेंक दो। सीतम ज्ञानासिम आदायो तरासी पारम, और उसका मूल को, अज्ञान का मूल को काट के फेंक दो और ये भव सागर को पार हो जाओ आराम से। क्योंकि तुम्हारा जन्म हुआ है भारत भूमि में, ये भूलना नहीं। भारत भूमि में तुम्हारा आविर्भाव हुआ है, ये भूलना नहीं ये बात को है। इस बारे में ग्यारह स्कंद में सुंदर श्लोक है, सुंदर सुंदर अपूर्व, तो चर्चा करेंगे। अहो निजन्मोखिल जन्म शोभनम किंग जन्म भिस्तु अपरैरोपि अमस्मिनो न जद ऋषिकेश जसो कृतात्मनम महात्मनाम्ब पचुरो समागमः। क्या बोले? अहो निजन्मा खिल जन्म शोभनम किंग जन्म भीस्तु अपरैरोपि अमस्मिन न यद ऋषिकेश जसो कृतात्मनम महात्मनम्ब पचुरो समागमः। राजोवाच अहो निजन्म अखिल जन्म शोभनम। आहा, मनुष्य जन्म मिल गया, वो भी भारत भूमि में। आहा, और तो देखना ही क्या, इसी जन्म में हमको सिद्धि मिल जाए। मैं चैतन्य भागवत में भी सुंदर बताया भारत भूमि ते होइलो मनुष्य जन्म, मनुष्य जन्म जार जन्म सार्थक करी करो परोपकार। परोपकार करने का पहले अपना उपकार हुआ देखा है? देखो पहले अपना उपकार नहीं हुआ तो दूसरे का उपकार नहीं कर सकते हो, वाह हो नहीं सकता। जो धनी है, अपना पास धन है तो दूसरे को दे सकता है, चलो डोनेशन दे दिया। अपना पास कुछ नहीं है तो भिखारी हो कैसे दे?
भजन का पारमार्थ रास्ते में, रास्ते पे जो स्वयं भिखारी है, निश्चय है, पारमार्थिक बिल्कुल कुछ धन नहीं है, वो कैसे दूसरे को बचाए, संभव नहीं है। तीर नाम तरेत, जो पार हो गया वही तो पार करे दूसरे को। हम्म अहो निजन्म खिल जन्म शोभनम। आहा, जितना जन्म है चौरासी लाख जोनी, इसमें अहो निजन्म खिल जन्म शोभनम, इसमें देखो कितना सारे पंचकर्मेंद्रिय है, पंच ज्ञानेन्द्रिय है, मन है, इतना सुंदर हाथ पैर नखुन सब कुछ दे दिए। और किंग जन्म Vishnu अपरैरोपि अमृस्मिन, और दूसरे दूसरे जन्म लेके क्या करे हैं। न यद ऋषिकेश जस, न यद ऋषिकेश जसः कृतात्मनम महात्मनम वपचुरो समागः। और अखिल जन्म मध्य मानुष्य जन्म श्रेष्ठ, शोभन श्रेष्ठ। और स्वर्गादि देवगंज, स्वर्गादि स्वर्ग में हम देव जन्म देव जोनी प्राप्त करें, क्या दरकार है? कुछ दरकार है? क्योंकि देवता का बारे में काल बताया था ना, ब्रह्मा जी देवता लोग आए, उसको उपदेश किया दो, तो इसका व्याख्या नहीं हो पाया। इधर आएगा देखो, दो क्यों बोला? बोले देवता लोग का स्वाभाविक अठारह किस्म का जो सिद्धि है, सिद्धियां ऐसे ही रहते, समझा नहीं मेरा बात। देव देव जोनी में स्वाभाविक जो सिद्धियां हैं, सारे सिद्धियां उसको रहते हैं। जब खुशी जो कुछ करे, कहाँ भी जाए, सब कुछ हो सकता। अभी अदृश्य हो जाए, अभी किसका हृदय का तुम्हारा मन में क्या है उसको जानकारी कर ले, सूक्ष्म रूप होके इधर खड़ा हो जाए, हम देख नहीं पाए। अनिमा लोगिमा प्रकाम कामो जो कुछ भी सिद्धि है सारे उसका क्षमता। और देव जोनी में अगर तुम्हारा ये सब सिद्धि अगर तुम्हारा हाथ में आ गया तो सिद्धि का बारे में तो हमारा जितना सारे भजन का रास्ता मार्ग है सारे इधर देखोगे। न जोगो सिद्धि न अपुरन अपुनर्भवन बा प्रार्थना किया है, हमको जोग सिद्धि नहीं चाहिए ठाकुर जी, करे जोग सिद्धि हो तो अहंकार आ जाएगा। देखो इसका सामने कोई मैजिक दिखा दे, देखो हम मैंने बाबा कितना बड़ा बाबा है रे भाई, वैनिश हो गया यहाँ से। अब भक्ति कुछ नहीं है, जोग सिद्धि है कुछ नहीं है। बाजार में ऐसा खेला दिखाने वाला बहु है हजारों, नंगा बाबा, धुनी बाबा, फलाहारी बाबा, एकाहारी बाबा, दूध पीता बाबा, धुनी बाबा, बहुत सारे, कुछ नहीं है, फायदा कुछ नहीं। देखो लेकिन कोई समझे नहीं कीरा भक्ति सिद्धांत तो सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद का सिचुएशन पोजीशन क्या है। वृंदावन में जब जाता हूं हमको बहुत दुख लगता है, कोई ऐसा संप्रदाय नहीं है जो गौड़ीय मठ का एक बात उठाए। और ये सब जो बुद्धू है सब जाके उधर जाके मरता है। पोपा जी का बात कोई नहीं उठाए, क्यों? उठाने से खुद नंगा हो जाएगा। कोई कितना भी बड़ा बड़ा कथाकार है, प्रभुपाद का गौड़ीय मठ का बात उठाएगा नहीं। मैक्सिमम गौरांग महाप्रभु का एक आध श्लोक बता दिया। गौरांग महाप्रभु को मानते नहीं भगवान, किंतु चालाकी करके बोल दिया, क्योंकि वो गौड़ियों वाले भी हमारा पास आएगा सुनने।
विचार करके देखो, उसको हम क्वेश्चन किया, भाई तो देखिए गौरी महाप्रभु विश्वास विश्वास नहीं है। और प्रबोधानंद प्रकाशानंद एक व्यक्ति बोलता है, हम बोले कैसे बोल रहा है, कहाँ से मिला आपको, कहाँ से मिला बोलो? चैतन्य महाप्रभु पहले पहले कहाँ गया था? बोले पहले दक्षिण में गया था। पहले कहाँ गया था? दक्षिण भारत। संन्यास लेने का बाद ही दक्षिण भारत पहले गया। तो दक्षिण भारत जाने का बाद उधर जो है, जो वेंकट भट्टो का गृह में चौ महीना तक रहा, बड़ा शुद्ध भक्त है। जो चौ महीना जो वहां रहा, चैतन्य महाप्रभु कितना गौड़ीय सिद्धांतों के बारे में उधर चर्चा किया। उसका जो सिद्धांत है श्री संप्रदाय का, लक्ष्मी नारायण का पूजा, महाप्रभु कितना सुंदर विचार करके बताए हैं, बताया था। उस समय में हमारा ये जो गोपाल गो, हमारा जो गोपाल भट्ट गोस्वामी जी जो है बच्चा थे, महाप्रभु का चरण सेवा किया, उच्छिष्ट भोजन किया। अब हमारा विचार ये लोगों का इतना बड़ा विद्वान बोलता है अपने को, इतना बड़ा प्रवचन सब मुखस्थ है, लेकिन बाहर का उदाहरण दे, भूल से भी गौड़िया मठ प्रभुपाद का उदाहरण ना दे। लेकिन हमारा संप्रदाय का ऐसा ही है, कौन किसको समझाए, सब अपना अपना विचार लेकर बैठा हो। हम मर रहा है, सब गला में गला रस्सी लगाकर मर रहा है, हम क्या करें। मायावादी लोग निमंत्रण किया, वहां सब जा रहा है, टोकन दिया, दो हजार रुपया प्रणामी, और सब बाक्स देगा, अटैची देगा, सब जा रहा मायावादी। हाँ भगवान, हम बोला क्या रखा है, कोई तो नहीं है ऐसा, कोई हमको हम संप्रदाय में ऐसा कोई नहीं है, उन लोगों को रुके, कहाँ जा रहे हो? हाँ भगवान क्या करें बोलो, बड़ा दुख की बात है। हम बोले देखो ये जो बच्चा है प्रभु अभी छोटा है, गोपाल भट्ट गोस्वामी, गोपाल भट्ट गोस्वामी का काका का नाम है, काका कौन है? प्रबोधानंद सरस्वती। प्रबोधानंद सरस्वती को गोपाल भट्ट गोस्वामी का लेखनी में है, जो प्रबोधानंद सरस्वती को गुरु लिखा है, ये गुरु से सारे शिक्षा मिला। अब आदमी बोलता है ये जो प्रबोधानंद प्रबोधानंद सरस्वती ये नाम तो सन्यास का नाम है। हम हो सके, हमारा सब तर्क हुआ बहुत गौड़ीय मठ का बड़ा बड़ा आचार्य का। हम बोले महाराज, हमको बोलते हैं महाराज आप कैसे ऐसे बोला? हम क्यों? बोले ये तो नाम जो है ये तो सन्यास का नाम है, प्रकाश प्रबोधानंद सरस्वती। अरे सन्यास का नाम हो तो क्या नुकसान है, पर सन्यास लेके कैसे उधर रहा, हम क्यों नहीं रहे, क्यों नहीं रहे बताओ। ये जो जगह है वो श्रीरंगम क्षेत्र, श्रीरंगम क्षेत्र is not a material place. Srirangam क्षेत्र की जड़ जगत का कोई स्थान नहीं है। श्रीरंगम क्षेत्र को साक्षात वैकुंठ माना गया। और श्रीरंगम क्षेत्र में अगर वेंकट भट्ट का घर है, ये हम मान भी लिया, प्रबोधानंद सरस्वती का पूर्वाश्रम वो उदारी है, वो गया क्या हो।
उधर ही है समझो। लेकिन अगर वेंकट जी वेंकट जी भगवान को सामने रखते हुए, वेंकट जी को बहुत प्यार करते हुए अगर वो संन्यास लिया है, वो वेंकट जी को छोड़ के दूर नहीं गया। हो सके तो कावेरी नदी का किनारे किसी जगह झोपड़ी बना के भजन किया, क्योंकि वो तो श्रीरंगम क्षेत्र है, वो तो घर में नहीं रहा, ऐसा प्रमाण नहीं घर में रहा। वृंदावन में है, वृंदावन में कई साधु है बड़े बड़े, वो उसका घर है ज्ञानगुदरी में, बड़ा कथाकार है वो। वो घर छोड़ कर एक दो किलोमीटर दूर रेलवे जो ये है क्रॉसिंग जो है हमारा, आ, जिसको बोलता है वो आ, बिहारी जी को जाने का जो रास्ता है स्टेशन से आने के लिए, और उसको वो पानी का टैंक, उधर जाके वो आपको मिलेगा वो जगह, वो आश्रम बना के उधर संन्यास भजन कर रहा है। घर में नहीं जाता, वो तो वृंदावन है, हम कहाँ जाए? हम तो वृंदावन को आश्रय किया तो वृंदावन छोड़ के कहाँ जाए? इसलिए संसार किसी का साथ कुछ किसी का उसका टच नहीं है, लेकिन वृंदावन छोड़ के कहाँ जाए राधा रानी का धाम, इसलिए इस विचार से वो उदारी है। उसका लड़का का नाम है विभूति कृष्ण, उसका के लड़का का नाम, वो भी कथा का तो मर गया, हमने देखा भी है उसको Gaudiya Bhajan में, वो Gaudiya Bhajan है, सब Gaudiya Bhajan करते हैं, हैं। तो अगर श्रीरंगम क्षेत्र वैकुंठ वैकुंठ है साक्षात, तो बेचारा कहाँ जाए? वो सोचा कि वेंकट भट्ट, वेंकट जी, जो वेंकटेश्वर भगवान, वो जो है भगवान जो है, भगवान के छोड़ के गए, गया नहीं श्रीरंगम क्षेत्र, उधर रह गया, रह के किसी दूसरे जगह बहुत दूर किसी जगह रह गया, तो उसमें कोई दोष नहीं। लेकिन जब गोपाल भट्ट गोस्वामी स्वीकार किया, मेरा गुरुजी मेरा शिक्षादाता ये है, साक्षात ये है, तो हमारा कहना है कि ये प्रकाशन प्रबोधानंद सरस्वती पाद महाप्रभु का दर्शन हुआ, महाप्रभु का साथ चौ महीना चार महीना तक दर्शन हुआ, महाप्रभु का कथा सुना, कीर्तन सुना, नृत्य गीत देखा। जो महाप्रभु का एक पल भर का दर्शन होने का बाद जितना पखंडी है उसका दिल चेंज हो जाता, क्या ये हो नहीं सकता? उसी संप्रदाय का वैष्णव था। अब आप बोल रहे इतना बड़ा कथाकार बन के बैठे हो वृंदावन में, आप बोल रहे हो कि वो प्रकाशानंद बोधानंद एक है, बोले कैसे है? प्रमाण करो। हिस्टोरिकल इतिहास देके भी आप प्रमाण नहीं कर सकते। क्या वो व्यक्ति का दिमाग खराब हो गया कि चैतन्य महाप्रभु का कृपा मिलने के बाद उसका दिमाग इतना खराब हो गया को पूरा वाराणसी जाके फिर मायावादी हो गया? देखो बच्चा का बात, बात बच्चा का माफी बात करता है, सब बड़ा बड़ा कथाकार है, सब इंटरनेट चल रहा है, पागल का माफी।
वो कैसे इधर से फिर जाके मायावादी बन जाए? How is that possible? मायावादी बन गया, वो प्रकाशानंद हुए, वही महाराज प्रकाशानंद, वही प्रकाशानंद, तुम पागल हो एक। फिर कथा बोलने का बाद बोले कात्यायनी देवी के चरण में हमारा ये भागवत कथा अर्पण कर दिया। हम बोले जी तुम तो मिनिमम चीज नहीं जानते हो, तुम तो आ क ख भजन का नहीं जानते हो, तुम बड़ा कथाकार बन के बैठे हो, तुम्हारा कथा सब सुनता है समाज का आदमी। कात्यायनी देवी कौन है? जोग माया सेविका। तो कथा और कृष्ण, जय कृष्ण से कृष्ण नाम, जे भागवत कथा और भगवान अभिन्न, इसका बारे में Shukadev Goswami बताए। साक्षात कृष्ण एवं ही, ये भागवत जी महापर साक्षात कृष्ण, तो कृष्ण को तुम देवी का चरण में दे दिया, कितना बड़ा तुम कथाकार हो, हैं? ये सब सिद्धांत तो हम बताने जो लड़ाई लग जाएगा मेरा साथ, हम तो बता देते और कुछ भी बोलो, लेकिन क्या करें, हमारा जो शिक्षा का अभाव है, किसी जगह ये सब गौड़िया मठ का शिक्षा अभी हो नहीं रहा है। बड़ा दुख, हम रोता है अकेला, ये जी चाहता है कि एकांत जाके भजन करे, सब छोड़ दे। हम तो जाता नहीं किसी जगह, इच्छा नहीं होती किसी जगह, हम प्रवचन बंद कर दिया। तो ये तो बामन जी महाराज का ये जो तीर्थ स्थान है भजन की, आया जो भी है, आ गया तो आ गया ठाकुर जी का कृपा से। तो ऐसा उल्टा पल्टा सिद्धांत तो सब है, अब क्या करोगे ये सब। तो ये जो है इधर विचार जो है, अहो निजन्म खिल जन्म शोभनम किंग जन्म भिस्तु अपरैरप्यमस्मिन, हम देवता आदि जन्म लेके क्या करें महाराज। अतुल कृष्ण गोस्वामी का नाम सुने? वही अतुल कृष्ण गोस्वामी, उसका लड़का का नाम है विभूति कृष्ण, वो मर गया। उसका एक लड़का है, वो उसका लड़का है, उसका पोता, वो भी कथा करता है। थोड़ा वो हम सुना नहीं कभी, बोलता है तो सिद्धांत तो बोलता है, सुना जो भी है, लेकिन ये सिद्धांत तो विरुद्ध जो बोलता है गौड़िया मठ का बाहर जो है रामानंदी आदि संप्रदाय के सब सिद्धांत उल्टा पलटा सिद्धांत बोलता है। लेकिन चैतन्य महाप्रभु को नाम बता देते, क्यों? वो जाने गौड़िया मठ का आदमी आएगा, सोचेगा कि हम गौरंग को मानते, लेकिन हम मानता नहीं। हम विचार करके देखा, अरे गौरंग महाप्रभु को मानते नहीं, ऐसे उठाया एक श्लोक बता दिया, उसका व्याख्या कर दिया है, जाकि गौड़िया मठ का आदमी समझे कि हम गौड़िया मठ का मानता है, मानता नहीं। अंतर में दुनिया भर का कचरा है, बाहर का गप करेगा, दुनिया भर का कोई सिद्धांत नहीं, ये सब गप बोलेगा, Harikatha काम नहीं। गौड़िया मठ का बात तो भूल के भी नहीं बोलेगा, गौड़िया मठ को घृणा करता है, गौड़िया मठ को घृणा करता है वो लोग। हम भागवत लेके बोलते, गौड़िया मठ को वो लोग घृणा करता है, हम जानते हैं। अब प्रभुपाद का ना, प्रभुपाद का बात लेने साथ डर जाएगा वो लोग, प्रभुपाद का एक भी बात उठाता नहीं। तमाम दुनिया का, कहाँ जोगी है, कहाँ के नहीं है, कहाँ क्या है, सारे दुनिया का चर्चा करे। कभी भी एक भी प्रभुपाद का बात कोई कथाकार उठा के बात नहीं किया। यहां तक कि हमारा गौड़ीय मठ का आदमी भी गौड़ीय मठ प्रभुपाद का बात बोलना बंद कर दिया मैक्सिमम।
बड़ा दुख की बात है। जो भी है इधर देखो। और ये जो ये देवता आदि जो जन्म जोनी, इसको ये सब मिलके क्या करे, देवता बन के हम क्या करें? क्योंकि देव जोनी में जो है अठारह किस्म का सिद्धि रहता है स्वाभाविक, आठ किस्म का वाइटल सिद्धि जो है, उसका बाद और दस किस्म का और है। और ये सब सिद्धि जब हृदय में तुम्हारा आ जाए, तुम्हारा अभिमान हो जाएगा, हम सिद्धि सिद्ध महात्मा हो, तो क्या होगा। इसीलिए ब्रह्मा जी ने जब उपदेश मांगा था देव देवता लोग देवता लोगों को उपदेश दिया था, दो देवता लोग जो मांगा था, देवता कुछ उपदेश दो, तो ब्रह्मा बोले दो। दो का अर्थ क्या है? दमन करो। तुम्हारा जो इतना वैभव है, ये वैभव के मारे तुम उल्टा रास्ता में जाओगे। हर देवता देखो भागवत प्रवचन में आएगा, इंद्र जी उल्टा कर दिया, ये उल्टा कर दिया, ये उल्टा कर आएगा ना, उल्टा कर दिया ना। पितु महाराज का कहानी आया, महाराज उसका घोड़े घोड़े चोरी चोरी करने का क्या अधिकार है तुम्हारा, घोड़ी चोरी घोड़ा चोरी करके भाग गया इंद्र महाराज, उसका पीछे गया, कितना टाइम, कितना ल, कितना हंगामा हो गया, क्या अधिकार है, वो चुप कर करने दो। मतलब इंद्र बोला हमारा नाम है शतक्रतु, शतक्रतु मेरा नाम है, मेरा नक कट जाएगा कोई अगर सत सत सौ बार यज्ञ कर दिया समेत मैंने उसको बंद करो, हमारा रिप्यूटेशन जो है, <laughs> पोजीशन जो है, रैंक जो है खराब हो जाए, तो इसके करने नहीं देंगे। ये भी तो एक किस्म का मिस, ये मास्टर जो है ना, हिंसा है ना, ये नहीं करनी चाहिए, लेकिन कर दिया, क्या करोगे। लेकिन इसका द्वारा इंद्र का दोष मत देखो, ये हमारा शिक्षा के लिए। इंद्र महाराज चला गया कहाँ, अहल्या देवी का संग करने के लिए। इसके बाद जो अब स्वामी आया, बोले तुम तो ना क्या अभी आए थे, हम आए थे। जब ऋषि ध्यान में गया, बोले इंद्रो हमारा रूप पकड़ के आया था। बस दोष देखा नहीं, इंद्रो को सांप दे दिया, तेरा है सहस्र जनी हो जाएगा तेरा शरीर में। और अपना पत्नी को सांप, पत्नी जानते, पत्नी रोना शुरू कर, हम तो जानते नहीं। अल्लाह बोले तुम तुम पाषाण बन जाओ, अहल्या को पाषाण बना दिया। बाद में इंद्रो रोना शुरू कर दिया, पैर पकड़ा, बोले ठीक है जो सहस्र लोचन हो जाए, कम से कम इज्जत तो बच जाए, कम से कम तो इज्जत बच जाए, सहस्र लोचन है, चलो चलो सहस्र लोचन कर दिया, है, बड़ा शर्म की बात है। तो ये जो है इसमें इंद्रो का निंदा मत करो, इसके द्वारा हमारा ये शिक्षा लेना लेनी चाहिए कि ये जो विचार हम बताया था ना, मुनिनाम च विभ्रम, मुनि ऋषियों का भी गलती होता है, ये जो बात है इसके द्वारा ये समझना मत कि हम जैसा है मुनि ऋषि ऐसा है। मुनि ऋषि गलती करने का अभिनय किया जिसके द्वारा हमारा सामने माइलस्टोन रह जाए कि हम हमारा जिंदगी को, भजन जिंदगी को तो सही ढंग से उसको देखो, ऐसा हुआ था ऋषि का, हमारा जिंदगी में ऐसा ना हो जाए, सावधान हो। जिसका लिए ऋषि मुनियों का गलती नहीं है। वशिष्ठ मुनि कुछ भी करे, वशिष्ठ मुनि का नाखून का बराबर तुम हो सकोगे? आग जैसा है जलता है भजन के द्वारा। दुर्वासा मुनि, वशिष्ठ मुनि हैं, तो फिर विश्वामित्र मुनि, अरे महाराज विश्वामित्र मुनि ऐसा कर दिया, हम किया तो क्या हुआ? हाँ तुम विश्वामित्र मुनि का बराबर होना चाहते हो ना, तो जाओ ठीक है दिखाओ। आग जैसा जलता है। आग में उदाहरण दिया शास्त्रकार ने, ये आग का अंदर में कुछ भी फालतू चीज दे दो तो आग तो जलाते रहें। आग का अंदर में मांसों का टुकड़ो दे दो, मांसों को जला के रख कर देंगे, कुछ नहीं दोष पकड़ेगा, वो निर्मल एकदम। लेकिन तुम्हारा अंदर में थोड़ा बहुत तो फालतू चीज आ जाए खाने में, हो गया तुम्हारा भजन है। सावधान, बिल्कुल सावधान। ऐसा करके देवता लोगों को सेल्फ कंट्रोल करिए, तुम कंट्रोल होना शुरू कर दो। तुम्हारा तो अठारह किस्म का सिद्धि है, तुम तो सोचोगे बस हमारा और क्या, हम तो देवता हो गया, तो इससे दमन करो, सारे दमन करो, ये सब के यूज मत करो, अष्ट सिद्धि आदि अठारह किस्म इसका यूज मत करो, कम करो, जहां दरकार है विशेष वहां करना। ऐसा इंद्र क्या है, इंद्र कहाँ है, इंद्र कहाँ है, इधर से हजारों हजारों किलोमीटर दूर कोई आदमी इंद्र का बारे में गाली दे रहा है तो इंद्र समझ जाएगा उधर से। ये सिद्धि का फल है। दूरदर्शन भूर शोभन, एक घटना बताए, वो उसमें बड़ा मजा घटना। एक जोगी बाबा को उठा के ले गया पुलिस ने, पुलिस ने उठा के ले गया, क्यों? एक मर्डर हुआ था बहुत दूर, और बाबा बहुत बुढ़ा है, 125 साल का कुमार उम्र है, बाबा बैठ के भजन करता है। वहाँ एकदम खून हुआ। अब पुलिस वाले आए, बोले खून कौन किया? बोले सारे, बोले कोई कुछ बोलता है, कोई बोले वो बाबा तो उधर भजन कर रहा था, बाबा जरूर देखा होगा। बाबा को उठा के ले गए, ए बाबा किसने भजन कि, किसने खून किया, बोलो ठीक से। अब बाबा बोले खून किया कौन? तो विवादी बाबी पक्ष है। बाबा बोले तो यही खून किया है, बदमाश कहीं का, 125 साल का उम्र है, इतना दूर बैठे हुए है, how we can see, कैसे देखा बोलो? बुढ़ा झूठा बोलता है, मार के चटनी बना देंगे। तो डर गया, बोले महाराज हम दूर का चीज चीज देख सकते, दूर का चीज देख सकते। कोर्ट का अंदर से जज का सामने बोला जो वो जो पेड़ है, वो जो दूर पेड़ है, उसका ऊपर नीचे से लाल चेटी जा रहा है ऊपर, जाके देखो बहुत दूर। बोले पागल है क्या, दिमाग खराब हो गया, कहाँ चेटी है कहाँ वृक्ष है? बोले जाके ही जांच कर लो। तो लोग गया, बोले जे देख के आओ तो। बोले हाँ महाराज सच्चा, नीचे से चेटी सब जा रहा है ऊपर। बोले जब इतना दूर देखने का हिम्मत है, क्या इतना दूर हम क्या खून किया देख नहीं सकता, जोगी है। हाँ, बस ऐसा ही है। जो दूर दर्शन, दूर श्रवण, ये सब जोगियों का ऐसे ही मिलता है। ये सिद्धि का बारे में दूसरा स्कंद में हम तो डिटेल्स बताया नहीं, समय नहीं है। तो हमारा देवजनी लाभ करने का कोई जरूरत है नहीं, ऐसा करके कान पकड़ा, बोला हमको दरकार नहीं। राजा रोहगन राजा बोला हमको देवजनी नहीं चाहिए महाराज, हमको देवजनी नहीं चाहिए, क्योंकि देवजनी में आप जैसा बड़ा बड़ा महापुरुषों का जो संगम है, ये तो मनुष्य लोग में मिलता है, मनुष्य लोग में ऐसा मिलता है, और देव लोग में तो कहाँ संत लोग क्या देव उधर जाएगा इंद्र को प्रवचन सुनाने के लिए, हैं? जाएगा नहीं, यहीं मिलेगा। केशव महाराज, वामन गोस्वामी महाराज सब इधर ही मिलेगा, तो इधर ही ठीक है, हम ठीक है, जहाँ प्रवचन है, ठाकुर जी का कीर्तन है, Harikatha है, वहीं हम रह जाए, ऐसा कहे। उसके बाद राजा जो है बड़ा आनंद के द्वारा हिलते दुलते दो श्लोक बताया, खूब ध्यान से सुन लो ये श्लोक। न ही न ही अद्भुतम तच्चरणाब्जरेणुभिर हतांग अंहसं भक्तिरधोक्षजे अमला मौहूर्तिकादिजस्व समागमाच्च मे दुस्तर्कमूल अपतो अविवेकः। न ही अद्भुतम तच्चरणाब्जरेणुभिर हतांग हसं भक्ति रधोक्षजे अमला मौहूर्तिकादिजस्व समागमाच्च मे दुस्तर्कमूलो अपतो अविवेकः। न ही अद्भुतम, ये अद्भुत मत मानो, न ही अद्भुतम तत्चरणाब्ज रणवीर हैं हतांग अंग हसों, हमारा जितना पाप राशि है, ये जो ये अद्भुत बात नहीं, आपका मापिक परमहंस जो है तत्चरणाब्ज रणवीर, आपका चरण रेणु से हमारा अभिषेक हो गया, इसके द्वारा जितना सारे पाप हमारा हृदय में था, तर्क था, कुतर्क था, सारे समाधान हो गया। और भक्ति रधोक्ष अमला, अमला भक्ति, विमला भक्ति हमारे हृदय में उदय हुआ। क्यों? मुहूर्तिका जस समागमच्च में दुस्तर्क मूल अपत अविवेक।
मुहूर्तिकत, एक मुहूर्त पल भर के लिए ये आप ऐसा महापुरुष का हमारा सा संग हो गया, इसके द्वारा हमारा जितना सा तर्क वितर्क है, तर्क वितर्क का सारे समाधान हो गया। मुहूर्तिकात जसो, मुहूर्तिकात सामान्य संग हुआ, लवमात्र साधु संगे सर्वसिद्धि है। ये मुहूर्तिकाद यस्व समागमात च में दुस्तर्क मूलो अपतो अविवेक। दुस्तर्क का जो मूल है अभक्ति, अज्ञान। दुस्तर्क का मूल, तर्कों का मूल क्या है? अज्ञान है ना। तर्कों का मूल है अज्ञान। इसका जो मूल है ये मूल उठा के फेंक दिया ऐसा। न ही अद्भुतम तच्चरणाब्जरणवीर हतांग होसंग भक्तिरधोक्षज अमला मुहूर्तिकादियस्व समागमच्च मे दुस्तर्कमूल अपतो अविवेकः। नमो महद्वस्तु नमो शिशुभ्यो नमो युवभ्यो नमो आवटुभ्यो। जे ब्राह्मणा गाम अवधूत लिंगा चरन्ति तेभ्यो शिवमस्तु राज्ञम। नमो महद्भवस्तु नमो शिशुभ्यो नमो युवभ्यो नमो आवटुभ्यो। जे ब्राह्मणा गाम अवधूत लिंग्यास चरन्ति तेभ्यो शिवमस्तु राज्ञम। बोले कैसा सुंदर है देखो, ये जो ये जगत में कौन जाने कौन कैसा रूप में विचरण कर रहे हैं। जैसे आप विचरण कर रहे थे गूंगा बन के, पागल बन के, और हम गलती में आ गया, हम आपका शिविका, हम हमारा शिविका आपसे आपका कांधी में दे दिया, कितना बड़ा अपराध किया। इसलिए मैं अभी शंका हमारा हृदय में है, कौन जाने कैसे। नमो महद्भ्यो, जो महत व्यक्ति जो है, शिशु शिशुभ्यो, कौन जाने शिशु का रूप में, कौन जाने शिशु का रूप में प्रहलाद महाराज आया कि ध्रुव महाराज आया, कौन तो पता नहीं। तो हम शिशु को नमो महद्भ्योस्तु नमो शिशुभ्यो नमो युवभ्यो नमो आवटुभ्यो। जे ब्राह्मण गामा वधूत, जैसा भी लिंग पकड़ के विचरण करे महत व्यक्ति, महत व्यक्तिगण की नमस्कार, शिशु शिशुगण को नमस्कार, क्रीड़ा तो बटुगण को नमस्कार, युवकों को नमस्कार। ये और जो सब ब्राह्मण लोग अवधूत वेश धारण करके महितल में पृथ्वी का ऊपर विचरण करने वाले जो हैं, विचरण करते हैं, वो लोगों को हम दंडवत करते हैं। वो लोगों का अनुग्रह के द्वारा हैं क्या हो जाए, राजादि के मंगल हो, सब कोई का मंगल हो जाए, ऐसा करके वर्णन किया। इसका बाद जो है, जो सारे जो पाप है, जो पाप करते रहते हैं, सब पाप और पाप के द्वारा नरक कुंड, सारे नरक कुंड का वर्णन है। कौन कौन पाप कैसे करने से कौन सी नरक में कैसे जाए, सारे दुर्धर्ष विषय है। उसके बाद ये भारतवर्ष का विभाग जो है, सारा पृथ्वी का विभाग, शुद्ध जल, इक्षु जल है, घृत सागर, दूध सागर, सारे क्षीर सागर सारे हैं। इसका बारे में सर उसका भौगोलिक जियोग्राफिकल भौगोलिक वर्णना है सब इस विषय में। और उसका बाद नरक आदि का वर्णन है, सब वर्णन करते करते उसके बाद एक एक द्वीप, सब ये जो द्वीप है हमारा सात द्वीप पृथ्वी में, इसके बाद भारतवर्ष को भाग किया। भारतवर्ष का विभाग किया एक एक करके। ये विभाग में इलावर्त Vishnu, इलावर्तो जो लेकर अलग अलग सब वर्ष है। ये वर्षों में क्या होता है, भगवान ठाकुर जी एक एक स्वरूप धारण करके उधर बैठा हुआ है और एक एक उसका आचार्य बन के रह गया। इलावित वर्ष में, इलावित वर्ष जो है उसमें भवो और भवानी हम्म सहस्रो ये जो है इधर भजन कर रहे हैं, ठाकुर जी अनंत देव का जो है भजन कर रहे हैं। या भवो और भवानी कौन सी जगह? इलावित्तो, इलावित्त वर्ष। इलावित्त वर्ष में भगवान शिव और भवानी और इसके जो अधीन है परिकर सब जो है परिकर लोग सब ठाकुर जी का भजन करते हैं, अनंत देव का उसका मंत्र एक एक मंत्र बताएंगे, दो एक करके छोड़ देंगे। सो भगवान वाचो शंकर बोले, ओम नमो भगवते महापुरुषाय सर्वगुण संख्यानायनंताय व्याक्ताय नमः इति भजे भजन्यारनपाद पंकजम भगस्य कृष्णस्य परम परायणम भक्ति सुअलम भवित भूत भावनम भवापहं त्वा भवभावमीश्वरे भजे भजन्यारनपाद पंकजम भगस्य कृष्णस्य परम परायणम भक्ति स्वलं भावित भूत भावनम भवापहं।
त्वा भव भावमीश्वरम। ऐसे अनंत देव को जो अनंत देव जो शेष रूप में है, नो वेद सिद्धार्थमीव कचित स्थित स्थितम भूमंडलम मूर्ध सहस्त्र धामसु। जो शेष जी का मस्तक पर पृथ्वी कहाँ है पता नहीं चलता, सरसों जैसा है माथा का ऊपर है। न वेद सिद्धार्थ में, सिद्धार्थ माने सरसों, सरसों के राई के दाना जैसे मस्तक पर पता नहीं चलता क्या है मस्तक में। ऐसा शेष जी धारण करके रखे हैं, अनंत देव का ही तो है ये। ठाकुर जी को हम वंदना करें। ओम नमो भगवते महापुरुषाय सर्वगुण संख्यानाय अनंताय व्याक्तायो नमः इति। ऐसा करके बहुत सारे स्तव है। ऐसे इलावित या ये क्या भजन किया, इलावृत वर्ष, इलावृत वर्ष में। और भद्राश्व वर्ष, भद्राश्व वर्ष में भद्रोत्सव नाम का धर्मपुत्र वर्षपति और उनका जो संतान है सब लेको वासुदेव प्रिय शरीर हयशीर्ष भगवान, हयशीर्ष जंतु हयशीर्ष भगवान को भजन कर रहे हैं भद्रश्रवा नाम के। आ इधर इसका भी स्तुति है, एक एक करके स्तुति बता के हम चले जाएंगे, कोई उपाय नहीं। भले सी भद्र सी सी भद्र श्रवस ऊंचू, ओंग नमो भगवते धर्माय आत्मो विशोधा विशोधनायो नमो इति, ये मंत्र बस इतना छोटा। ओंग नमो भगवते धर्मा धर्मायात्म विशोधनाय नमः इति, ये मंत्र हो गया। उसके बाद स्तुति है, अहो विचित्रम भगवत विचेष्टितम, अहो विचित्रम भगवद विचेष्टितम घ्नंतम जनुअयम हि मिशनो न पश्यति धयन असज्जर्हि विकर्म सेवितुम निर्हित पुत्रम पितरम जिजीविषति। अहो विचित्रम भगवत विचेष्टितम, ठाकुर जी का माया देखो कैसा है। अहो विचित्रम भगवत विचेष्टितम घ्रंतम जनोयम मिशन न पश्यति। एक दूसरे का साथ लड़ाई कर रहा है, मार रहा है, एक दूसरे को हिंसा कर रहा है। अहो विचित्रम भगवत विचेष्टितम, ठाकुर जी का जो विशेष चेष्टा है मायादेवी को लगाकर जो कर रहा है, बड़ा आश्चर्य। घ्रंतम जनोयम मिशनो न पश्यति, एक दूसरे को मार रहा है, नाशवान जगत का ये तत्व इसका नजर पे नहीं आ रहा है। यही तो माया है, ठाकुर जी का खेल है। बोलो देखो ऐसा माया है, अपना लड़का को जला के आया, श्मशान में लेके गया, लड़का मर गया, लड़का मर गया, लड़का को अपने अपने खोद लेके गया श्मशान में, श्मशान में जलाया, जलाने का बाद थोड़ा बहुत रोया, बस उसके बाद जा का तहा जहां के तहां जहां के तहां हो गया। पुत्रों को खुद पिताजी जला के आया, दो दिन बाद फिर टीवी खोल दिया, वीसीआर खोल दिया, वीसीबी खोल दिया, होटल में गया, हो गया छुट्टी। ऐसा है ना माया देवी का चक्कर। अहो विचित्रम भगवत विचेष्टितम, शरम होना चाहिए, शरम होना चाहिए। अहो विचित्रम भगवत विचेष्टितम ग्रंथम जन्मयम ही मिशनो न पश्वति धायन असज्जर ही विकर्म सेवितुम निरहित पुत्रम पितरम पितरम जिजीविषति। पुत्रों को जला के आया, फिर पिता जीना चाहता है, हम भी जिएंगे बहुत दिन। इसीलिए हमारा युधिष्ठिर महाराज का एक कहानी काल बताएंगे, सुंदर। ये जगत का सबसे बड़ा आश्चर्य इस विषय में, थोड़ा बहुत इस तत्व के बारे में। वदन्ति विश्वम कवयो स्मनस्वरम पश्वन्ति चाध्यात्मविद विपश्चितो तथापि मुह्यन्ति तवाज मायया सुविस्मितं कृतमजं नतोस्मितं। वदन्ति विश्वम कवयो स्मनस्वरम, कवि दिव्य सूरीगम तत्वविदगण ये विश्व को नसर माना है। पश्यन्ति च पश्यन्ति च आध्यात्मविद विपश्चित, विपश्चित मतलब आध्यात्मविद जो है वो लोग संसार का जो गति है, संसार का ज्ञान जिस प्रोसीड्योर, संसार का ज्ञान डायरेक्ट, संसार का ज्ञान प्रत्यक्ष भूमिका में होता है, और अप, और जो ये जो विपश्चित बोला है इसलिए प्रत्यक एवं पराग दो शब्द आता है। प्रत्यक पराग जो है संसार का गति जिस मुख में है, संसार का गति का जो रिवर्स जो गति है उस गति पे चलो तो आपको ये जो तत्व ज्ञान मिलेगा। समझा मेरा बात? समझे समझना ही आया। संसार का गति जिस तरफ जा रहा है उसका उल्टा विचार करते करते आओ, संसार में सब देखते देखते तो आपको क्या होगा, विपश्चित, ये विपरीत विचार करते करते आप अंतर्दृष्टि जो आत्मा का ओर शुरू करो यात्रा, तो देखोगे विचार करते करते आत्म तत्व में आपका प्रतिष्ठा हो जाए। वदन्ति विश्वम कवयोस्मनस्वरम पश्वन्ति चाध्यात्मविदो विपश्चितः तथापि मुह्यन्ति तवाज मायया सुविस्मितम कृत्यम अजम नतोस्मितम। तत्वविदगण बोला ये जगत जो नासर है, आ जो आत्मविद जो है वो लोग जो बदन बदंत कवयोस्म दिव्य सूर्यगण बोलते हैं नस्सर है। आध्यात्मिक बोलते हैं विचार करके देखो अनात्म वस्तु ये सब है, आत्म वस्तु चलो। फिर भी देखो इतना ज्ञान सिद्धांत तो जगत में होते हुए भी हमारा पतन हो रहा है, माया का ओर जा रहा है, किसी का रुचि नहीं है ठाकुर जी का कथा में, कीर्तन में। ऐसा करके बहुत सारे सिद्धांत बाबा। भद्राश्व ये जो हैं वहाँ भद्राश्व वर्षे, भद्राश्व वर्षे ऐसा हुआ, हय शीर्ष भगवान का आराधना किया। कौन? ये जो बोला अभी भद्राश्व बसो, ये लीडर है, सबसे आचार्य है। हरिवर्षे ओपी भगवान नरसिंह रूपेण आस्ते। हरिवर्ष जिसको बोलते हैं, यहाँ नृसिंह भगवान है और नृसिंह भगवान उधर है, उसको क्या करते हैं बल वहाँ दैत्यकुल जो अधिपति जो राजन है प्रहलाद महाराज अब स्तुति कर रहे हैं। हरिवर्ष योपी हरिवर्ष चापी भगवान नरहरि रूपेण आस्ते तदरूपो गहनो निमित्तो मोत्तरत्राभिधास्ये तद्वैतम रूपम महापुरुष गुण भाजनो महाभागवतो द्वैतो दानव कुलो तीर्थिकरण शिला चरितः प्रहलाद अव्यावधानानि हैं प्रहलाद अव्यावधानान्य भक्ति योगेन सह तद्वर्ष पुरुषै रूपास्ते इदंच इदंच उदाहरंती। प्रहलाद महाराज उधर नरसिंह भगवान को आनंद से स्तुति कर रहा है, पूजा कर सेवा। ओंग नमो भगवते नरसिंहाय नमस्ते जस्ते यसे आविराविर्भाव वैरणख वैरंष्टो कर्म शयान रंधय रंध्यो तमो गसो गसो ओम स्वाहा अभयम अभयमात्मनि भूयिष्ठा ओम खोम इति। ये मंत्र देखिए स्तुति कर रहा है। यद संगलवधम निज वीर्य वैभवम तीर्थम मुहु संस्पृशताम हिमानसम हरति हरति अजो अंत श्रुतिभिर्गतो अंगजम को वै न सेवेत मुकुंद विक्रमम। हे Vishnu जो सौत पथ में आविष्ट हो होकर दूर करता है मन का जो कामना वासना आदि सारे दूर कर, अतएव कौन व्यक्ति ऐसा है, बुद्धू है, जो ठाकुर जी का भजन ना करे। हरति अजो अनंत श्रुतिभीर गतो अंगजम को वही न सेवेत मुकुंद विक्रमम। तो क्या हुआ इधर कौन सी हरिवर्ष में? इसके बाद एक सुंदर श्लोक उल्लाद महाराज जी का वो भी बताना चाहिए। हमने आज हमने ये श्लोक का व्याख्या किया था, यस्यास्ति भक्तिर्भगवती अकिंचना सर्वोर्गुणैस्तत्र समासती सुरः हरौ अवक्तस्य कुतो महद्गुणा मनोरथेन सती धवतो वही। हो गया प्रहलाद महाराज। केतुमाल वर्ष में काम रूप देवे रूपेण लक्षा बजे केतुमाले ओपि भगवान कामदेव स्वरूपेण लक्षा प्रियो चिकित्सया प्रजापते दुहित्रीणाम पुत्राणांच तद्वर्षपतीनां पुरुषायु पुरुषायुषाय पुरुषायुषाय होरात्र परिसंख्यानानां यासम गर्भा महापुरुषो महा महापुरुषो महास्त्रो तेजसो उद्देजितो मनसाम विध्वस्ता व्यासवः स्वंवस्वरांते निपतंती। ये इधर जो है ये जो माने नहीं बोला, और ये भी एक मंत्रो पकड़ कर मंत्रो देकर भजन कर रहा है। इधर ये कौन भजन कर रहा है मंत्र देखे बजे वहां हुआ क्या बोले स्तुति किए इधर करके ये मंत्र बताए, ओं हांग ह्रीं हुंग ओं नमो भगवते ऋषि केशायो सर्वगुण विशेषो विलक्षितात्मने आकुतीनाम चित चित्तीनाम चेतसाम विशेषानांचाधिपतये षोडशो कलायो छंदो मयानन छंदो मयानन्न मायायामृतमयायो सर्वमयायो सहसे ओजसे बलायो कांतायो कामायो नमस्ते उभयत्रयो भूयात इति। ऐसा करके वहां जो है केतुमाल वर्षे कामदेव रूपे वर्ष में रूपे लक्षी जो है लक्षा प्रिय चिकित्सया तदवर्षाधिपति ये पुरुष को भजन कर रहा है उधर वैरागों के स्वाद सुंदर। इसके बाद जो है केतुमाल वर्ष हो गया। उसके बाद रमणक वर्ष में रमण के च भगवतो प्रियतमम मत्स्यावतार तार रूपम तद वर्षो पुरुषस्व मनोवाको प्रदर्शितम स इदानीमोपि महाभक्ति योगेन आराधयति इदंच उदाहरति। रमणक वर्षे जो मत्स्य रूपी भगवान का आराधना कर रहा है इधर हैं ये लोग, आर करते हुए सुंदर मंत्रों बताए, ओं नमो भगवते मुखोत्तमायो नमो सत्तायो प्राणायो ओजसे सहसे बलायो महामत्सायो इति इत्यादि करके इधर का जो है हिरण्मय वर्षोपि कुर्मो तोनु पकड़ कर भजन कर रहा है, उधर पितृगण जो अर्जुमा आदि सब उसका भजन कर रहा है। इधर भी ये मंत्रो बताया हिरण्मय वर्ष ओम नमो भगवते अकुपायायो, मुझे की क्या बोला, ओम नमो भगवते अकुपारायो, ओम नमो भगवते अकुपारायो सर्वसत्व गुणो विशेष विशेषणायो नमो अनुपोलक्षित स्थानायो नमो वर्मने नमो भूमने नमो अवस्थानायो नमस्ते इति इत्यादि करके। और उत्तरे जो कुरुवर्षो जो है वहाँ भी योग्य पुरुष वराहोदेव को अजन अर्चन हो रहा है। यहाँ भी यहाँ का जो है योग्य पुरुष वराह को अर्चन किया। ओम नमो भगवते मंत्रो तत्व लिंगायो योग्य क्रतवे महाधर महाधरायो अव अवय अवय बोलছেন महाधराय अवयायो महापुरुषाय नमो कर्म शुक्लायो त्रिजुगायो नमस्ति महाधराय अवयायो महाधराय अवयायो अवयायो। और किंग पुरुषे वर्षे ওখানে वहां क्या हो रहा है, मुझे राम जी का अर्चन हो रहा है, हनुमान जी कर रहे हैं। इसको बोलकर हम छोड़ेंगे, अभी तो समय हो गया। बोलते किंग पुरुषे वर्षे भगवंतम आदि पुरुषम लक्षणाग्रजम सीताभिरामम रामम तच्चरण सन्नि कर्षाभिरतः परम भागवतो हनुमान सहो किंग पुरुषैर अविरत भक्ति रूपास्ते। अरिष्ट सेन आदि सब कोई गंधर्व सब लेकर हनुमान जी गाते जय राम श्री राम जय जय राम ऐसा करके। ओम नमो भगवते उत्तम श्लोकायो नमो आर्जो लक्षण शील व्रतायो नमो उपोशिक्षितात्मनो उपासित लोकायो नमो साधु वादो निकसायो नमो ब्राह्मण्य देवायो महापुरुषायो महाराजायो नमो इति। हो गया। यहाँ हनुमान जी आनंद के ये मंत्र बोल के और कीर्तन करते हैं और स्तुति कर रहे हैं। स्तुति करते करते एक श्लोक आता, ये श्लोक का विचार हम पहले भी थोड़ा बहुत बताया था। न जन्म नूनम महतो न सौभगम न बांग न बुद्धिर्नाकृतितोष हेतु त्वैर्यद्विशिष्टन्नपि न बनुकसः चकार सक्षेवत लक्षणाग्रज। न जन्म नूनम महतो न सौभगम न बांग न बुद्धिर्न आकृति तोष हेतु जद विशिष्ट नापी न नो न न नो बनो कसहश्चकार सक्ष्य बतलक्षणाग्रज। बोले हमारा कौन सी जन्म है, कौन सी खानदान में मैं आविर्भाव हुआ, बोलो देखने में क्या है हमारा, कौन सी विद्या है, कौन सी हमारा बुद्धि है, क्या है बोलो। फिर भी लक्षणाग्रजो श्री राम हमको कृपा किया। देखो न जन्म नूनम महतो, हम अच्छा खानदान में पैदा हुआ, अच्छा हमारा ज्ञान है कि विद्वान हूं मैं, देखने में सुंदर है, ये सब कुछ धन दौलत कुछ भी नहीं है। बनो कसहस चकार सख्यवत लक्षणा, जो हम लोग तो जंगली है, जंगल का, फिर भी कृपा किया देखो। और भारत विवर से भगवान नारायणाखम, नारायण जो है इसका उपासना चल रहा है, वहां भी ओम नमो भगवती उपसमो शीलायो उपोरतात्मायो रतात्मनायो ओम नमो भगवते उपसमो शील उपो ओम नमो भगवते उपो समो शीलयोपोरतात्मनायो आत्मनायो नमो अकिंचन वृत्वायो ऋषि ऋषभायो नर नारायणायो परमहंसो परम गुरवे आत्मा रामाधिपतये नमो इति। ऐसा करके वो नर नारायण का अभी उधर भजन किया। ऐसा करके सारे द्वीप जो है, सारे द्वीप में एक एक करके ठाकुर जी का जो अवतार है इसका है। इसमें कई श्लोक है, काल सुबह में चर्चा हो पाएगा। इसमें सुंदर है, बहुत सुंदर देवता लोग गायन गायन करते हैं कि हमारा देवजोनी ठाकुर जी छूट जाए तो हमारा थोड़ा बहुत पुण्य रह गया तो भारत भूमि में मेरा जन्म हो जाए और हम लोग भजन करेंगे। इस विषय में थोड़ा बहुत विस्तृत चर्चा होना चाहिए, इसलिए काल करें, आज नहीं, इस तक रहे, इस तक चर्चा समाप्त रहे। काल षष्ठ स्कंद शुरू होगा जल्दी जल्दी, यहाँ तक रहे। नाम संकीर्तनम यस्सो सर्व पाप प्रणाशनम प्रणाम दुख शमनम त्वं नमामि हरिं परम। वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यश्च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो।